Now in today's class we'll proceed with our sample paper series. हमारा सिलेबस पूरा कंप्लीट हो चुका है, तो आज हम स्टार्ट करेंगे सैम्पल पेपर सीरीज। देखो सैम्पल पेपर सीरीज के कोड होंगे आपके। जो आज का हम सैम्पल पेपर स्टार्ट कर रहे हैं इसका कोड है एस पी वन। कोड क्या रहेगा इसका, या आप डायरेक्टली आप इसको लिखोगे sample paper sample paper one, sample paper one. Paper आप सबके हाथ में है, राइट। फर्स्ट क्वेश्चन देखो इस पेपर का क्या है। फर्स्ट पेपर सेक्शन ए, तो आज हम स्टार्ट करेंगे किससे, सेक्शन ए से। In today's class we'll proceed with section A.
चलो ठीक है, तुमने बोला मैं कर देता हूँ।
Section A first question is the point zero comma minus four lies. आपसे पूछा जा रहा है ये जो पॉइंट है जीरो कॉमा माइनस फोर ये किस आ, इसके चार ऑप्शंस है। पहले ऑप्शन पे जाने से पहले मैं आपको क्लैरिफिकेशन दे देता हूँ। देखो इसको कैसे देखा जाता है। क्या आपको याद है हमने थर्ड चैप्टर में क्वाड्रेंट को स्टडी किया था? हमने किसको स्टडी किया था? क्वाड्रेंट को। तो जब हमने क्वाड्रेंट को स्टडी किया था तो ये आपका होता है first quadrant, this one, this one and this one fourth.
Second, third, fourth.
First quadrant में x भी पॉजिटिव होता है
Y भी positive,
और y भी पॉजिटिव होता है, ये हमने स्टडी किया था, राइट। सेकंड क्वाड्रेंट में क्या होता है,
X negative, Y positive,
x negative y positive होता है। थर्ड क्वाड्रेंट में क्या होता है, x भी नेगेटिव, आप देख सकते हो, और y भी नेगेटिव।
Y
फोर्थ क्वाड्रेंट में क्या होता है, x तो पॉजिटिव होता है आपका और y negative होता है।
Y negative,
अब यहाँ पे देखो जीरो का मतलब तो पॉजिटिव हो गया और y का मतलब y यहाँ पर क्या है, नेगेटिव, प्लस माइनस, तो कौन से क्वाड्रेंट में हो, फोर्थ क्वाड्रेंट में।
positive,
अब आप ऑप्शन पर आओ तो कौन सा ऑप्शन लगता है, option C, the point zero comma minus four lies in quadrant four.
C.
तो right answer is option C, right answer is option C. Clear हो गया question? This is the concept of this question, is it clear? ठीक है, this is the concept of this. Now next question is question number two. Each side of an equilateral triangle is two x centimetre. आपको क्या कहा जा रहा है, एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है, so this is the equilateral triangle A B C. और इक्विलेटरल ट्रायंगल में क्या होता है, सभी साइड्स क्या होती है, इक्वल होती है। तो ये भी कितना हो गया टू एक्स, ये भी कितना हो गया टू एक्स, और ये भी कितना हो गया टू एक्स। इतनी बात समझ में आ रही है क्वेश्चन में, ठीक है। फिर कहा जा रहा है if x root three equal to root forty eight, as per question if x root three equal to root forty eight equal to root forty eight, तो एरिया ऑफ ट्राइंगल फाइंड करना। क्या फाइंड करना आपको, area of triangle. First of all first of all area of equilateral triangle, area of equilateral triangle क्या होता है, root three by four into side square. ये बात क्लियर है। एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्राइंगल क्या होता है, root three by four into side square. ये बात समझ में आ रही है, ठीक है। अब देखो जी, ये हो गया एक्स रूट थ्री, Root forty eight को हम क्या लिख सकते हैं, सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट, sixteen का स्क्वायर रूट क्या हो जाएगा फोर, तो ये हो गया फोर रूट थ्री।
Three
कोई डाउट? क्या हो जाएगा फोर रूट थ्री। इतनी बात समझ में आ रही है आपको, ठीक है। अब आगे देखो, कहना है इधर रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल हो जाएगा, तो x equal to क्या आ जाएगा फोर, x equal to क्या आ जाएगा फोर। तो x आपका फोर आ गया, तो साइड कितनी हो गई two into four equal to eight, सारी साइडें कितनी होगी एट,
हाँ। Eight eight.
तो साइड आपके पास कितनी आ गई एट आ गई। ये बात समझ में आ रही है, साइड कितनी आ गई आपके पास एट आ गई। अब देखो जी रूट थ्री बाय फोर, तो root three by four into side square that is eight square, agree करते हो? तो एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल क्या हो जाएगा root three by four, side square क्या हो जाएगा eight into eight, four two जा एट, तो ये हो जाएगा sixteen root three, sixteen root three. तो ऑप्शन क्या है आपका option C, sixteen root three centimetre square and right answer is option C, right answer is option C.
Option C.
Is it clear? ठीक है। Now next question is question number three, in the given figure, in the given figure, पहले हम फिगर बना लेते हैं। आपको एक सर्कल गिवन है, right,
Yes sir.
a circle has been given, और ये आपका क्या है सेंटर ओ। उसके बाद आपको इस तरह से एक लाइन सेगमेंट गिवन है that is O A,
O A
और यहाँ पर है ए बी, यहाँ पर क्या है A B, उसके बाद ओ बी, एक लाइन सेगमेंट इस तरह से गिवन है क्वेश्चन में, और यहाँ गिवन है आपको बी सी, राइट, और ये आपका हो गया ए सी, ये आपका क्या हो गया ए सी, ये आपका क्या हो गया ए सी।
B A B और ए सी।
अब ये आपको गिवन है फोर्टी डिग्री, ये कितना गिवन है आपको फोर्टी डिग्री, ये पूरा एंगल आपको गिवन है वन वन जीरो डिग्री, कितना गिवन है वन वन जीरो डिग्री, और ये आपको गिवन है एक्स, और आपको ये कहा जा रहा है क्वेश्चन में कि find the value of x, आपको एक्स फाइंड करना है, आपको क्या फाइंड करना है एक्स फाइंड करना है। क्या क्वेश्चन समझ में आ गया आपको? ठीक है। अब देखो जी ध्यान से सुनो, फर्स्ट ऑफ ऑल आप ये देखो कि ये एंगल आपका कितना है एक्स है, ये कितना है आपका एक्स है, ये बात समझ में आ रही है। अब आपको पता है इस आर्क से, इस आर्क के थ्रू सेंटर में जो एंगल होगा इसी आर्क पर, जैसे कि ये एंगल भी बन रहा है वो इसका हाफ होना चाहिए by theorem nine point seven. Angle subtended by an arc at the centre of a circle is twice, ये ट्वाइस है तो ये इसका आधा होगा, तो अगर ये x है तो ये कितना होना चाहिए x by two. पहले बताओ ये एग्री करते हो, ये कितना होना चाहिए x by two. अब आप इस ट्राइंगल, पहले आप क्या लिखोगे angle A C B will be equal to half of angle A O B. Reason क्या होगा थ्योरम नाइन पॉइंट सेवन है।
यानी कि angle subtended by an arc at the centre of a circle is twice the angle subtended by it at any point on other part of a circle. ये कहानी क्लियर होगी। अब ए ओ बी आपका x है तो ये हो गया x by two, इसकी जगह x रखोगे तो ये कितना हो जाएगा x by two. ये बात समझ में आ रही है, ठीक है। चलो जी अब इस ट्रायंगल पर आ जाओ। In triangle A B C, in triangle in triangle A B C, in triangle A B C. अब क्या होगा देखो, ये जो एंगल है से मैं इसको वन ले लेता हूँ, इस पूरे एंगल को टू ले लेता हूँ, इस पूरे एंगल को मैंने थ्री ले लिया। तो क्या आप एग्री करते हो angle one plus angle two plus angle three ये वन एटी डिग्री के इक्वल होगा? ये किसके इक्वल होगा? वन एटी डिग्री के इक्वल होगा। ये बात समझ में आ रही है, ठीक है। एंगल वन कितना है? फोर्टी। एंगल टू कितना है? वन वन जीरो डिग्री, और ये कितना है? X by two equal to कितना हो जाएगा? One eighty. Reason आपको पता ही है, एंगल सम प्रॉपर्टी। तो x by two की वैल्यू क्या होगी? One eighty minus one fifty that is thirty degree. तो x की वैल्यू कितनी होगी? Sixty degree. X की वैल्यू कितनी होगी? Sixty degree. देखो कौन सा ऑप्शन है,
D.
D, that is option D, that is option D. कोई डाउट है तो बताओ, क्लियर है आता है। Next question is question number four. In the given figure A B C D is a rhombus. आपको क्या कहा जा रहा है? A B C D is a rhombus. तो say this is the rhombus. Rhombus क्या होता है? जिसकी एक पैरेललोग्राम होता है जिसकी सभी साइड्स क्या होती हैं? इक्वल होती है। ये हो गया ए, ये हो गया बी, ये हो गया सी और ये क्या हो गया डी। अब इसके जो डायगोनल्स हैं, इसके जो डायगोनल्स हैं वो इंटरसेक्ट कर रहे हैं किस पॉइंट पर? ओ पॉइंट पर। Diagonals are intersecting at O point. अब ये हो गया आपका एज पर क्वेश्चन एक्स, ये क्या हो गया एक्स, ये क्या हो गया फोर्टी डिग्री और ये क्या हो गया वाई। ये हो गया एक्स, ये हो गया फोर्टी डिग्री और ये क्या हो गया आपका वाई, ठीक है। In the given figure A B C D is a rhombus, find the value of x and y. किसकी वैल्यू निकालनी है? एक्स और वाई की। किसकी वैल्यू निकालनी है? एक्स और वाई की। अब बताओ जी कैसे कर सकते हैं। देखो आपको पता है रोम्बस के जो डायगोनल्स हैं वो नाइन्टी डिग्री पे बाइसेक्ट होते हैं, तो इसका मतलब ये एंगल कितना होगा? नाइन्टी डिग्री होगा ना, नाइन्टी डिग्री होगा, नाइन्टी डिग्री आप कहोगे से ये एंगल वन है, तो मैंने कहा एंगल वन जो है नाइन्टी डिग्री होगा। क्यों? Because diagonal diagonals of rhombus bisect at ninety degree, bisect at ninety degree, ठीक है। अब इसको वन ले लेते हैं, इसको मैंने टू ले लिया और ये जो एंगल है आपका इसको ले लेते हैं थ्री। तो मैंने कहा in triangle in triangle A O B, in triangle A O B, ठीक है। क्या होगा? Angle one plus angle two plus angle three किसके इक्वल होगा? वन एटी डिग्री के। एंगल वन कितना है? नाइन्टी। एंगल टू कितना है? फोर्टी। एंगल थ्री कितना है? एक्स। तो एक्स की वैल्यू आ गई one eighty minus one thirty कितना हो गया? फिफ्टी।
हो गया, ये वन थर्टी है, यहाँ जाके क्या होगा माइनस, तो फिफ्टी हो गया। अब ये आपका फिफ्टी आ गया, ये कितना आ गया आपका फिफ्टी आ गया, ठीक है। अब देखो जी ये लाइन क्या है, पैरेलल है। अब आपको ये y निकालना है, क्या निकालना है, y। तो बताओ y कैसे निकलेगा, x तो आ गया आपका, y कैसे निकालोगे, how can we find the value of y, how can we find the value of y। भाई रोम्बस के सारे साइड्स इक्वल होते हैं, तो क्या मैं ये कह सकता हूँ in triangle A B D, in triangle A B D, क्या मैं बोल सकता हूँ ए बी जो है ए डी के इक्वल होगा, because sides of rhombus are equal, sides of rhombus are equal. अगर ए बी ए डी के इक्वल होगा तो क्या होगा इसमें, ये जो एंगल थ्री है वो एंगल फोर के इक्वल होगा। अब ये क्यों होगा equal, because angles opposite to opposite to equal sides, opposite to equal sides are equal, मानते हो? तो एंगल थ्री आपका आ गया, that is angle three is equal to fifty degree, तो which implies angle four कितना हो जाएगा, एंगल थ्री के इक्वल है, ये भी फिफ्टी, that is Y भी कितना हो गया। अब चेक करो एक्स भी फिफ्टी वाई भी फिफ्टी, कौन सा ऑप्शन है,
D.
D. कौन सा ऑप्शन है, डी। तो right answer is option D. समझ में आ गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे क्वेश्चन, देखो सैंपल पेपर है तो सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट और एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, तो बहुत अच्छे से आपको एक एक क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है। समझ में आ गया? जब सैंपल पेपर सीरीज के लिए अलग से रजिस्टर मेंटेन करना है आपको और कोड वाइज इनको प्रैक्टिस करते जाना है। मैं सेक्शन ए करवाऊंगा, नेक्स्ट क्लास में सेक्शन ए के क्वेश्चन आपसे करवा के देखूंगा, आपको घर से सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस करके आना है। हेल्प के लिए आपके पास रिकॉर्डिंग एनालिसिस आएगा, वहां से आपको हेल्प मिल जाएगी। Is it clear? ठीक है। Next question is question number five. Next question is question number five. Question number five is if four raise to power x minus four raise to power x minus one equal to twenty four, तो आपको क्या फाइंड करना है, two x raise to power x की वैल्यू क्या होगी, ये आपसे पूछा जा रहा है। Again very good question. देखो जी, क्या मैं इसको ऐसे ले सकता हूँ, four raise to power x minus four raise to power x mine power में माइनस वन है तो अपॉन में फोर लिख सकता हूँ, क्योंकि आपको पता अगर बेस सेम हो तो पावर माइनस होती तभी ये ऐसे बना है। पावर माइनस में है तो डिवाइड में आ गया, प्लस में होती तो मल्टीप्लाई में आया था। इक्वल टू में क्या हो गया आपका ट्वेंटी फोर। अब देखो जी, अगर मैं four raise to power x common लेता हूँ तो ब्रैकेट में क्या आ जाएगा, one minus one by four which is again equal to twenty four. Four minus one कितना हो गया, three by four. Four minus one कितना हो गया, थ्री बाय फोर। तो ये हो गया आपका four raise to power x into Three by four equal to twenty four. ये बात क्लियर है। Now four raise to power x equal to क्या होगा, twenty four into four by three, three one जा थ्री, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर होगा। तो four raise to power x, four raise to power x equal to कितना हो गया, थर्टी टू। कितना हो गया, थर्टी टू। अब ध्यान से देखो, क्या मैं इसको ऐसे ले सकता हूँ, two raise to power two into x, four का मतलब two raise to power two और साथ में ये एक्स इक्वल टू मैं थर्टी टू को ले सकता हूँ two raise to power five. अब बेस अगर सेम है, बेस का सेम कहने का मतलब ये हो गया कि ये हो गया two raise to power two x और ये हो गया two raise to power five. अगर बेस सेम है तो पावर इक्वल होती है। तो यहां से क्या क्लियर हो गया कि जो टू एक्स है इसकी वैल्यू कितनी है, फाइव, और एक्स की वैल्यू कितनी है, फाइव बाय टू। क्या इतनी बात समझ में आ गई? ये क्लियर हो गया आपको? क्लियर हो गया यहाँ तक? ठीक है कि जो टू एक्स है बेस से, अगर बेस आपका इक्वल है तो पावर क्या होती है, बेस सेम है तो पावर इक्वल होती है। तो टू एक्स किसके इक्वल होगा, फाइव के। टू एक्स किसके इक्वल होगा, फाइव के। इतनी बात समझ में आ रही है? ठीक है जी। अब देखो, अब आपको फाइंड क्या करना है, ये फाइंड कर रहा है। Now two x raise to power x की वैल्यू क्या होगी, तो टू एक्स की जगह तो आप लिखोगे जी फाइव, और x की जगह क्या लिखोगे, फाइव बाय टू। X की जगह क्या लिखोगे, फाइव बाय टू। चेक करो कौन सा ऑप्शन है। अब ये ऑप्शन से मैच नहीं कर रहा। अब देखो क्या मैं इसको ऐसे ले सकता हूँ, देखो इसका मतलब क्या हो गया, five raise to power five into one by two, तो हुआ इसका मतलब वन बाय टू का मतलब होता है square root, one by two का मतलब क्या होता है, स्क्वायर रूट। तो फाइव को, तो इसको आप कैसे लिखोगे, वन बाय टू की जगह स्क्वायर रूट और five raise to power five, five raise to power five. अब ये है ऑप्शन में, ये भी नहीं है। और आगे देखो इसको, five raise to power five का मतलब कितनी बार फाइव आएगा, पांच बार। पेयरिंग करना जरा, वन तो ये बाहर, वाई ये भी बाहर, तो ये कुछ ऐसा हो गया। तो फाइनली क्या आ गया, ट्वेंटी फाइव रूट फाइव। तो ये कौन सा ऑप्शन है, option B, and this is the final answer of this question. Clear हुआ कुछ? ठीक है। अब ऑप्शन के हिसाब से आपको मैच करना है, तो आपको देखना है कि कौन सी ऑप्शंस आपकी मैच कर रही है। Is it clear? ठीक है, चलो जी। The next question is question number six. Question is in the adjoining figure angle B is equal to angle C. क्या कहा जा रहा है आपको, एक फिगर गिवन है, तो this is the figure A B C, A B C, और ये आपका क्या है, D, this is D.
Question में कहा जाए in the adjoining figure angle B is equal to angle C. Angle B किसके इक्वल है? एंगल सी के। देखो ये नाइन्टी है तो ये भी नाइन्टी होगा, ठीक है। फिर क्या कहा जा रहा है, A D is perpendicular to B C, A D is perpendicular to B C. आपको कहा जा रहा है ट्रायंगल ए बी डी जो है वो कॉन्ग्रुएंट है ट्रायंगल A D C पर, किस रूल से कॉन्ग्रुएंट है ये पूछा जा रहा है।
A D.
तो पहले कॉन्ग्रुएंसी चेक कर लेते हैं, ठीक है। तो जब आप कॉन्ग्रुएंसी चेक करोगे तो फर्स्ट ऑफ ऑल दोनों ट्रायंगल को कंसीडर करो, in triangle A B D and triangle A D C and triangle A D C.
And
First of all देखो जी एंगल बी एंगल सी के इक्वल है।
B angle C.
Question में क्या है? गिवन। क्वेश्चन में क्या है? गिवन। फिर से angle one angle two, angle one जो है एंगल टू के इक्वल है, ईच Ninety degree.
Each ninety degree.
क्या कहोगे? Each ninety degree.
Ninety
ये भी क्लियर हो गया। फिर आप कहोगे ए डी कॉमन है, A D equal to A D, ये क्या है?
common.
Common.
Common है। तो इसका मतलब कॉन्ग्रुएंट किस बेसिस पर होगा? Angle angle side.
Angle angle
Angle side.
कौन सा ऑप्शन है?
B.
D.
D. Right answer is option D. कोई डाउट है तो बताओ, Clear है?
No, sir.
Next question is question number seven. Question is how many lines pass through one point. एक पॉइंट से कितनी लाइन पास होती है? तो देखो जी एक पॉइंट है, मैनी लाइंस, या आप कह सकते हो इनफाइनाइट लाइंस, कोई गिनती नहीं है, जितनी मर्जी लाइन पास करा लो। तो राइट आंसर क्या होगा? Option D. Right answer क्या होगा? Option D. Is it clear? ठीक है। Next question is question number eight, the degree of the zero polynomial. बहुत ही अच्छा और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि जीरो पॉलिनोमियल की डिग्री क्या होती है। देखो जी जीरो पॉलिनोमियल है क्या? जीरो है क्या? जीरो एक कांस्टेंट है।
Yes.
Zero क्या होता है? जीरो क्या एक Constant है।
Constant.
तो जीरो एक कांस्टेंट है,
E P
zero क्या है? कांस्टेंट है। अब मैं लिखता हूँ zero into x raise to power one. अब ओवरऑल वैल्यू तो जीरो है और एक्स है वेरिएबल है और वेरिएबल की पावर होल नंबर है। अब आपको ये पॉलिनोमियल तो है, लेकिन कौन सा पॉलिनोमियल है? Zero polynomial. लेकिन इस केस में आप कहोगे डिग्री जो है वन होनी चाहिए। मैं लिखूं zero into x raise to power two, अब ये भी पॉलिनोमियल है क्योंकि वेरिएबल है और वेरिएबल की पावर क्या है? होल नंबर, कंडीशन दोनों सेटिस्फाई हो रही है। आप कहोगे ये भी पॉलिनोमियल है, लेकिन ओवरऑल तो ये जीरो ही है क्योंकि जीरो से मल्टीप्लाई होकर क्या हो जाएगा? जीरो। तो इसकी डिग्री है, लेकिन डिग्री क्या होगी? टू। ऐसे मैं zero into x raise to power three लिखूं, अब आप कहोगे थ्री, तो क्या ये पॉसिबल है इसकी एग्जैक्ट वैल्यू बताना? नहीं, Not defined.
Not defined.
इसी वजह से तो जीरो पॉलिनोमियल होता है, जो आपका जीरो पॉलिनोमियल होता है उसकी जो डिग्री होती है, उसकी जो डिग्री होती है वो क्या होती है?
Not defined.
Not defined. अब कौन सा ऑप्शन है ये देख लो, B.
D.
D D.
D D
D. तो राइट आंसर क्या होगा आपका? Option D, option D. Is it clear? Next question is question number nine. Question is the simplest rationalization factor of the simplest rationalization factor of two root two minus root three. मैं इसको रैशनलाइज करोगे तो क्या करोगे? माइनस की जगह प्लस करना हो। अब देखो कौन सी वैल्यू है वो, two root two plus root three,
C B B B.
two root two plus root three, that is option B. तो ऑप्शन बी तो है two root two plus root three. हो गया क्वेश्चन, क्लियर है question.
हाँ।
Next question is question number ten. The diagonal A C and B D of a parallelogram A B C D intersect each other at point O. तो पहले मैं एक पैरेललोग्राम बना लेता हूं, say this is the parallelogram, this is the parallelogram.
Parallel.
तो आपको क्या कहा जा रहा है? ए बी सी डी। आपको कहा जा रहा है diagonals A C and B D. ये हो गया ए सी, ये हो गया B D, intersecting each other at point O.
और ये बी डी O
If angle D A C, D A C ये कितना है? थर्टी टू डिग्री, ठीक है जी, ये हो गया thirty two degree. And angle A O B, A O B ये कितना है?
Seventy degree.
seventy degree
seventy degree. तो एंगल डी बी सी पूछा गया, डी बी सी आपसे कहा जा रहा है इसकी वैल्यू क्या होगी, एंगल डी बी सी की वैल्यू क्या होगी, बताओ जी कैसे कर रहे हैं इस क्वेश्चन को। डी बी सी की वैल्यू आपसे पूछी जा रही है क्या होनी चाहिए,
three B C equal to
बताओ कैसे करोगे। पहले देखो ये इसके पैरेलल है, ये लाइन इसके क्या है, Parallel है, और ये ट्रांसवर्सल है, तो ये थर्टी टू है तो ये भी कितना होगा thirty two.
parallel. हाँ
Reason alternate interior angles.
interior angle.
पहले इतनी बात समझ में आ गई भी, ये इसके पैरेलल, ये ट्रांसवर्सल है तो ये इसके इक्वल होगा, alternate interior angle.
Yes
अच्छा ये पूरा एक लीनियर पेयर बनेगा,
हाँ बनी
एक लाइन पे है ना पूरा एंगल, लीनियर पेयर बनेगा, तो ये सेवेंटी है तो ये वाला एंगल कितना होगा, ये वाला एंगल, ये वाला एंगल होगा वन थर्टी होगा, वन थर्टी। ये एंगल वन और ये एंगल टू, मैं कह रहा हूं angle one plus angle two will be equal to one eighty degree. Why I am saying this? Because it is a linear pair. What will be the value of angle two? तो आप कहोगे one eighty minus angle one, angle one कितना है सेवेंटी, तो one eighty minus seventy that is one one zero degree, one one zero degree. क्या इतनी बात समझ में आ रही है? वन वन जीरो डिग्री। चलो जी ये हो गया one one zero degree, on yes one one zero, यहाँ One one zero आएगा, क्या आएगा वन वन जीरो।
One one zero degree.
अब इस ट्रायंगल पर आ जाओ, in triangle B O C, in triangle B O C, ये टू है, इसको थ्री ले लेते हैं और इसको फोर, तो कहने से that angle two plus angle three plus angle four equal to क्या होगा, one eighty degree होगा, इक्वल टू क्या होगा वन एटी डिग्री।
one eighty
एंगल टू कितना है वन वन जीरो, Angle three thirty two, angle four equal to one eighty. तो what about angle four, one eighty minus ये कितना हो गया one fifty two,
ना ना ना।
one ten plus thirty two, one forty two, one forty two. तो वन फोर्टी टू का मतलब थर्टी एट। तो चेक करो थर्टी एट किसका आंसर है,
C B B
B. तो right answer is option B, right answer is option B कि जो ये वाली वैल्यू होगी आपकी एंगल डी बी सी वो कितना होगा आपका थर्टी एट डिग्री। क्लियर हो गया क्वेश्चन, ठीक है। Next question is question number eleven, if x raise to power minus two equal to sixty four, क्या कहा जा रहा है, x raise to power minus two is equal to, then x raise to power one by three plus x raise to power zero equal to, इसकी वैल्यू क्या होगी, इसकी वैल्यू क्या होगी, ये क्लियर हो गया, ठीक है।
sixty four
तो देखो जी, फर्स्ट ऑफ ऑल आप ये देखो, इसको देखो आप इस इक्वेशन को, से इसको मैं वन ले रहा हूँ, from one from one x की power minus one by two है, तो पहले तो माइनस वन पावर को पॉजिटिव करने के लिए रेसिप्रोकेट कर दोगे, ये सिक्सटी फोर है तो सिक्सटी फोर बाय वन हो गया, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो x square into sixty four किसके इक्वल होगा, वन के, और एक्स स्क्वायर इक्वल टू क्या हो जाएगा one by sixty four which is one by eight raise to power two, which is one by eight raise to power two. तो जब आप इसको इक्वेट करोगे तो x की पावर वैल्यू क्या आ जाएगी वन बाय एट। जब आप इसको इक्वेट करोगे तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी वन बाय एट। ये बात समझ में आ रही है, क्लियर है यहाँ तक, ठीक है। चलो जी अब यहाँ आ जाओ, अब आपको ये वैल्यू फाइंड करनी है। Now x raise to power one by three, तो one by eight raise to power one by three plus x raise to power zero, किसी की पावर जीरो वो तो वन ही होता है, तो वन की पावर वन बाय थ्री तो वन, एट की पावर वन बाय थ्री, नीचे एट की power one by three eight होता है, टू की पावर थ्री और साथ में आ गया वन बाय थ्री, वन की पावर वन बाय थ्री तो आपने सॉल्व कर दिया, अब नीचे हम डिनोमिनेटर में plus one equal to equal to आपको फाइंड करना है कि ये किसके इक्वल होगा। चलो जी देखो अब now it will be equal to, देखो थ्री से थ्री कट जाएगा तो one by two plus one, तो एल सी एम कितना आएगा टू, तो वन प्लस टू, तो आंसर क्या होगा थ्री बाय टू। चेक करो कौन सा ऑप्शन है, सी, तो right answer is option C.
C.
Clear हो गया, right answer is option C. बोलो कहाँ पे डाउट है?
यही बना यहाँ यहाँ।
ये ये आपने प्रॉपर्टी पढ़ी थी सर चैप्टर वन में, a raise to power m n m into n होता है, तो जब थ्री को वन बाय थ्री से मल्टीप्लाई करोगे थ्री से थ्री कट जाएगा, समझ में आ गया, ठीक है जी।
Yes.
आगे देखो, next question is question number twelve. The linear equation two x minus five y has, क्या कहा जा रहा है आपको? The linear equation two x minus five y has, इसके कितने सॉल्यूशन होंगे? Two x minus five y equal to seven has how many solution? भाई जितनी x की वैल्यू पुट करोगे उतने y की वैल्यू आती जाएंगी। भाई टू एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा? Seven plus five y, y की जगह जीरो रखो तो टू एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा? सेवन, तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी? Seven by two. Y की जगह जीरो रखा तो x की value seven by two, y की जगह वन रखो तो टू एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा? ट्वेल्व, और x equal to क्या होगा? Twelve by two six. तो जब y one था x six है, ऐसे जितनी आप x की y की डिफरेंट वैल्यू रखोगे उतनी x की डिफरेंट वैल्यू, तो कोई लिमिट ही नहीं है, Infinite.
Infinite.
तो आंसर क्या है?
In B.
Infinitely many solution.
B.
Yes.
तो right answer is option B, that is infinite solution. इस लीनियर इक्वेशन, लीनियर इक्वेशन क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि इसकी डिग्री क्या है? वन, ठीक है। It represent. Question is question number thirteen. In the adjoining figure, in the again very important question, आपको एक फिगर गिवन है इस तरह से, ये आपको एक फिगर गिवन है जिसमें क्वेश्चन में ये कहा जा रहा है कि ये जो एंगल है आपका वन वन जीरो डिग्री है, राइट, और ये एंगल कितना है आपका वन फाइव जीरो डिग्री। ये हो गया ए और ये क्या हो गया बी, इसी तरह से ये हो गया डी और ये हो गया आपका ई, और ये पॉइंट हो गया सी, ये पॉइंट क्या हो गया सी। आपको कहा जा रहा है एंगल ए सी डी कितना होगा, याद होगा आपको, ये आपका क्वेश्चन है चैप्टर सिक्स से रिलेटेड, आपका एग्जाम्पल है ये आपका, इसमें हमें कंस्ट्रक्शन करनी होती है, हम यहाँ से एक लाइन ड्रॉ करते हैं जो इसके क्या होती है, पैरेलल होती है। देखो ए बी इसके पैरेलल, ये इसके पैरेलल, तो ये इसके भी पैरेलल हुआ। अब आप मान लो ये एंगल वन है, ये एंगल क्या है वन, और ये वाला एंगल कितना है टू, और ये एंगल थ्री है, ये एंगल फोर है। अब अब फिगर को देख के जस्ट मुझे ये बताओ, क्या मैं बोल सकता हूँ कि angle one plus angle three one eighty होगा, को इंटीरियर एंगल,
हाँ, कोई
भाई ये इसके पैरेलल, ये ट्रांसवर्सल, तो थ्री कितना है वन वन जीरो, तो one eighty minus one one zero कितना हो गया सेवेंटी, तो एंगल वन आपका हो गया seventy.
Seventy.
Similarly angle two plus angle four, ये भी कितना होगा one eighty, reason co interior angle.
Co interior
Angle four कितना है वन फिफ्टी, तो एंगल टू कितना हो गया one eighty minus one fifty, ये हो गया थर्टी, तो ये आपका आ गया thirty. Total total angle A C D, A C D क्या होगा angle one plus angle two, angle one कितना है सेवेंटी डिग्री, एंगल टू कितना है थर्टी डिग्री, ये हो गया हंड्रेड डिग्री।
one plus angle
ऑप्शन देखो कौन सा है, बी, तो right answer is option B.
Very important question, is it clear? ठीक है। Next question is question number fourteen. Question number fourteen is the value of thirty two raise to power one by five, okay, plus minus seven raise to power zero plus sixty four raise to power one by two, ये किसके इक्वल होगी? ये किसके इक्वल होगी? थर्टी टू आप देखो किसकी पावर फाइव होता है, two raise to power five, तो ये हो गया जी वन बाय फाइव। किसी की पावर जीरो तो वन।
वन लिखिए।
सिक्सटी फोर किसकी पावर टू होता है, eight raise to power two होता है। इतनी बात समझ में आ रही है, क्लियर है यहाँ तक? ठीक है, चले आगे। फाइव से फाइव कैंसिल, भाई मैं डायरेक्टली कर रहा हूँ, वैसे आपको पता है एम इंटू एन हो जाएगा, ये ये हो जाएगा वन, और इसी तरह से एम इंटू एन हो जाएगा two into one by two, two से टू कैंसिल, फाइव से five, two raise to power one two plus one plus eight, eight nine, check करो इलेवन कौन सा ऑप्शन है, सी।
C.
तो right answer is option C, right answer is option C. ये क्लियर हो गया, ठीक है। Next question very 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 important question, question number fifteen. थोड़ा फिगर देख के भी आपको समझ में आ ही रहा होगा, कुछ तो खास है क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, तो पहले अच्छी सी फिगर बना लेते हैं इसकी। ये आपको क्वेश्चन में क्या गिवन है, एक सर्कल गिवन है। क्या गिवन है, सर्कल। फिर आपको इस तरह से कोड गिवन है ए बी, क्या गिवन है, ए और बी, राइट। फिर यहां से कोड गिवन है आपको सी डी, तो ये हो गया सी और डी। फिर ए और सी को ज्वाइन करना है आपको एज पर फिगर, और आपको कहा जा रहा है ये जो एंगल है आपका, ये एंगल कितना है, एक्स है, ठीक है जी। बी और डी को ज्वाइन करके ये जो एंगल बनेगा एज पर क्वेश्चन, ये कितना है आपका, वाई है। अब आपको ये कहा जा रहा है ये वाला पॉइंट कितना है, पी है, और आपको कहा जा रहा है intersect each other at right angle, intersect each other at right angle. ये थोड़ा सा टेढ़ा बना है एज पर क्वेश्चन, डायरेक्ट लाइन है, यानी कि ये नाइन्टी डिग्री है। इतना तो समझ में आ रहा है फिगर में गिवन आपको। आपको एक्स प्लस वाई निकालना है। क्या निकालना है जी, एक्स प्लस वाई। इसको करने के लिए आपको कंस्ट्रक्शन करनी होगी। क्या करनी होगी, कंस्ट्रक्शन। आपको क्या करना होगा, बी और सी को ज्वाइन करना होगा। तो पहले क्या करोगे, कंस्ट्रक्शन करोगे,
Construction join B C.
Join B C. पहले क्या करोगे, कंस्ट्रक्शन करोगे, ज्वाइन बी सी। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? ठीक है, चलो जी आपने ज्वाइन कर दिया। अब आप ये देखो, ये जो एंगल है, ये वाला एंगल वन और ये जो एंगल टू है, मैं बोल सकता हूँ दोनों इक्वल हैं। मैं कह रहा हूँ एंगल वन जो है एंगल टू के इक्वल है। बताओ कैसे? एंगल वन का भी जो एक साइड है वो किसको टच कर रहा है, बी को। दूसरी साइड किसको टच कर रहा है, सी को। एंगल टू की भी एक साइड किसको टच कर रही है, बी को। दूसरी साइड किसको टच कर रही है, सी को। तो why they are equal?
Angle in a
ओहो, angle in the same segment, angle in the same segment by theorem nine point eight. तो यहाँ पे आएगा by chord, by chord C B, C B chord के रिस्पेक्ट में angle in the same segment. तो ये एंगल एक्स हुआ कि नहीं हुआ? अब ये नाइन्टी है, से इसको ले लो थ्री, और ये जो एंगल है आपका इस, ये वाला एंगल ये थ्री हो गया, तो ये कितना हो गया, फोर हो गया। अब मैं बोल सकता हूँ three plus four one eighty होगा बाय लीनियर पेयर। तो इस हिसाब से एंगल फोर जो होगा वो क्या होगा, one eighty minus angle three. Angle three कितना है, नाइन्टी, तो वन एटी माइनस नाइन्टी, तो ये हो गया नाइन्टी, तो ये एंगल आपका नाइन्टी आ गया, तो ये कितना हो गया आपका नाइन्टी डिग्री। एंगल फोर कितना हो गया, नाइन्टी। अब तीनों एंगल का सम कितना होगा, in triangle P D B, in triangle P D B क्या कहोगे, ये एंगल फोर था, इसको मैं यहाँ ले लेता हूँ, तो एंगल फोर है, ये हो गया नाइन्टी, ये हो गया टू फोर, इसको ले लो फाइव, तो angle two plus four plus five equal to one eighty.
P D B.
Angle sum property, angle sum property, ये बात समझ में आ रही है? तो भैया टू आपका कितना है एक्स, फाइव आपका कितना है Y, four कितना है ninety, plus ninety equal to कितना हो गया वन एटी, इसको उधर ले जाओ तो एक्स प्लस वाई कितना हो जाएगा नाइन्टी।
Y.
यही तो फाइंड करना था, ऑप्शन बताओ
Option C.
सी, तो right answer is option C. Clear हो गया क्वेश्चन, ठीक है। Next next question is question number sixteen, abscissa of all point on the x axis. भैया ये एक्स एक्सिस है और ये क्या है वाई एक्सिस। क्या था abscissa of all point on the x axis, x axis पर जो एब्सिसा होगा, आपको पता है ना फर्स्ट पॉइंट को हम एक्स कहते हैं, दूसरे को वाई कहते हैं, और जो एक्स होता है वो क्या होता है, वो एब्सिसा होता है। तो एब्सिसा तो कोई भी नंबर हो सकता है एक्स एक्सिस पर, तो राइट आंसर क्या होगा ऑप्शन डी। अगर वो ऑर्डिनेट क्या था तो जीरो होता, क्योंकि जो एक्स एक्सिस पर पॉइंट होगा उसका वाई क्या होगा जीरो। तो एब्सिसा जो होगा, abscissa means x, x axis पर तो कोई भी नंबर जो होगा वो सारे एब्सिसा ही हैं, तो एनी नंबर। क्लियर हो गया, ठीक है। Next question is question number seventeen, express y in terms of x. Question number seventeen, express y in terms of x, that is five x minus two y, y को एक्सप्रेस करना है तो y को लेफ्ट साइड में रखो, तो minus two y equal to क्या हो जाएगा सेवन माइनस फाइव एक्स, ये यहाँ जाके क्या हो जाएगा माइनस, और माइनस को उधर शिफ्ट कर दो तो साइन चेंज हो जाएंगे, माइनस का क्या हो जाएगा प्लस, और प्लस का क्या हो जाएगा माइनस, तो y की वैल्यू क्या हो जाएगी five x minus seven by two, that is y in terms of x.
Two y equal to seven minus.
तो कौन सा आंसर है ये A, that is option A. Is it clear? ठीक है। Question is question number eighteen, if P x is equal to, question number eighteen, if P x is equal to Five x minus four x square plus three.
Five four x square
तो आपको कहा जा रहा है पी ऑफ माइनस वन क्या होगा, पी ऑफ minus one किसके इक्वल होगा, पी ऑफ माइनस वन किसके इक्वल होगा।
minus
तो देखो जी सिंपल सी बात है, एक्स की जगह क्या पुट कर दो, माइनस वन, तो फाइव इंटू जहां जहां एक्स है वहां वहां माइनस वन, माइनस फोर,
वहाँ one square plus three.
तो five into minus one minus five, minus one square one, plus में क्या होगा थ्री, तो minus five minus four plus three, तो माइनस नाइन प्लस थ्री कितना हो जाएगा minus six, and this is the final answer of this question. कौन सा ऑप्शन है? B, option B.
option B.
Next question is question number nineteen, A B C D is a square. Question में क्या कहा जा रहा है, ए बी सी डी क्या है, एक स्क्वायर है, तो मैं स्क्वायर बना लेता हूँ। Say this is the square. As per question A B C D is a square, तो say this is a square, A B C D is a square. फिर आपको कहा जा रहा है A C and B D intersect at O. इसके जो डायगोनल है वो कौन कौन से हैं, A C and B D। किस पॉइंट पर इंटरसेक्ट हो रहे हैं, ओ पॉइंट पर। एंगल ए ओ बी नाइंटी है, एंगल ए ओ बी क्या है नाइंटी, भाई डायगोनल जो होते हैं स्क्वायर के वो नाइंटी पर ही इंटरसेक्ट होते हैं, बात तो सही है, और तो ये ट्रू है। तो असर्शन क्या है हमारा, ट्रू है। उसका रीजन क्या है, diagonal of square bisect each other at right angle. Yes, यही तो इसका रीजन है। तो असर्शन भी ट्रू है, रीजन भी ट्रू है, और वो इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है। तो राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन ए। राइट आंसर क्या होगा, option A. Is it clear? Is question number twenty. आपको कहा था root three is an irrational number, मानते हो क्या थ्री का स्क्वायर रूट होता है? नहीं, इसको पी बाय क्यू फॉर्म में हम नहीं लिख सकते, तो ये एक इरेशनल नंबर है।
नहीं,
तो असर्शन तो क्या है आपका, ट्रू है।
असर्शन ट्रू है।
अब रीजन क्या कह रहा है, square root of a positive integer which is not a perfect square. ऐसे इंटीजर जिनका स्क्वायर रूट नहीं होता है, यानी कि जिनका जो परफेक्ट स्क्वायर नहीं होता है, जैसे कि थ्री परफेक्ट स्क्वायर नहीं था, इसका स्क्वायर रूट नहीं है, वही इरेशनल नंबर होता है, वही तो इसका रीजन है। तो अगेन ऑप्शन ए, असर्शन भी ट्रू है, रीजन भी ट्रू है, and reason is the correct explanation of it. और इसी के साथ हमारा section A complete. Will proceed with our section B. Section B का जो फर्स्ट क्वेश्चन है that is question number twenty one. Section B का जो फर्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, आपको एक फिगर गिवन है, पहले वो फिगर बना लेते हैं। अगर आप ध्यान से देखो तो आपको याद आ रहा होगा ये क्वेश्चन आपका जो है एन सी ई आर टी में आपने किया है, राइट। यहाँ आपको ट्राइंगल गिवन है ए बी सी, और इसी तरह से आपको ट्राइंगल जो है वो गिवन है A D C. According to the question ये एंगल कितना है आपका, एंगल वन, और ये एंगल है आपका एंगल टू। फिर आपको कहा गया ये एंगल कितना है, एंगल थ्री, और ये एंगल कितना है आपका एंगल फोर। इतनी बात समझ में आ रही है, क्लियर हो गया यहाँ तक, ठीक है। अब क्वेश्चन में गिवन क्या है, what has been given in this question. Question में गिवन है, as per question what has been given that angle one is equal to angle three and angle two is equal to angle four, and what we have to show, What we have to show that angle A is equal to angle C। तो हमें प्रूव क्या करना है कि जो एंगल A है वो किसके इक्वल होगा, एंगल C के इक्वल होगा। क्या इतनी बात समझ में आ रही है आपको? क्लियर है यहाँ तक? ठीक है। तो देखो कैसे शो करोगे। फर्स्ट ऑफ ऑल आप ये देखो, प्रूफ, देखो एंगल वन जो है एंगल थ्री के इक्वल है, राइट? रीजन Given से equation number one.
Given.
Angle two angle four के इक्वल है, रीजन ये भी क्वेश्चन में आपको गिवन है। ये क्वेश्चन इनफैक्ट एनसीईआरटी से ज्यादा इजी क्वेश्चन हो गया, क्योंकि यहाँ तो ऑलरेडी सब कुछ गिवन ही है आपको, आपको कुछ नहीं करना, आपको प्रूव करना है एंगल ए। आपको क्या प्रूव करना है, एंगल ए। देखो एंगल ए है क्या, ये पूरा एंगल ए है, तो इसमें कौन कौन से एंगल है, वन और two equal to angle C. Angle C क्या है आपका, angle three plus angle four. तो क्या समझ में आ रहा है, क्या करना चाहिए, दोनों को क्या करते हैं, ऐड। अगर मैं दोनों को ऐड करता हूं, adding
Question one and
equation one and two, we get we get, तो ये क्या हो जाएगा, angle one plus angle two equal to में क्या हो जाएगा, angle three plus angle four. जब आप वन और टू को ऐड कर दोगे, वन और टू को, तो what we will have, angle A, am I right, one plus two. और जब आप थ्री और फोर को ऐड कर दोगे, what we will have, angle C, hence proved. And this is the final answer of this question. Next question is question number twenty two. Question is read the following two statement which are taken as axiom. दो आपको स्टेटमेंट गिवन आपको दिखाई दे रहा होगा, पार्ट वन और पार्ट टू में दो स्टेटमेंट गिवन है, राइट। अब आपको कहा जा रहा है आ, दोनों स्टेटमेंट के नीचे देखो पूछा क्या गया, is this statement of axioms consistent. Consistent का मतलब क्या है, अगर ये दोनों ट्रू होंगी we will say that these are the statement as well as axiom, तो ये कंसिस्टेंट है। जस्टिफाई your answer. तो फर्स्ट पार्ट देखो, फर्स्ट पार्ट में आपको ये कहा जा रहा है, फर्स्ट पार्ट में कहा जा रहा है if two lines intersect each other, if two lines intersect each other, say these are the two lines which are intersecting each other, then the vertically opposite angles are not equal. ये तो गलत है, अगर दो लाइंस इंटरसेक्ट करती हैं तो वर्टिकल अपोजिट एंगल्स तो इक्वल होते हैं, तो ये स्टेटमेंट क्या है आपकी, false. Why? Because vertical opposite angles are equal, vertical opposite angles are equal when when two lines
intersect.
intersect, when two lines intersect each other. जब दो लाइंस इंटरसेक्ट करती है तो वर्टिकल अपोजिट एंगल्स क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। ये बात समझ में आ रही है, ठीक है। सेकंड पर आते हैं, सेकंड स्टेटमेंट। सेकंड स्टेटमेंट क्या है, if a ray stands on a line. क्या कहा जा रहा है, if a ray stands on a line, ये लाइन होगी और ये इस पे रे होगी।
This is the line and this is the ray. If a ray stands on then the sum of two adjacent angles, ये आपका एंगल वन हो गया और ये हो गया angle two, these are the adjacent angle. If a ray stands on the line the sum of the two adjacent angles of formed is equal to one eighty degree है, तो सही है कि अगर मैं यहाँ पे पूछूं क्या angle one plus angle two one eighty degree होगा, बिल्कुल होगा। तो ये स्टेटमेंट क्या है आपकी, ये स्टेटमेंट क्या आपकी ट्रू है। मीन्स यहाँ तो आपका स्टेटमेंट और एक्सियम ट्रू है, लेकिन यहाँ पर स्टेटमेंट जो है आपकी ये और एक्सियम क्या फॉल्स है। तो दोनों को मिला के क्या कंसिस्टेंसी है? कंसिस्टेंसी का मतलब देखो पहले फॉल्स फिर ट्रू, वो कंसिस्टेंसी नहीं आई, ये ट्रू हुआ ये भी ट्रू होता तब हम कहते हैं कंसिस्टेंट होता। तो आप क्या कहोगे, that is not consistent, that is not consistent का मतलब शुरू से लेके लास्ट तक एक जैसा हो।
Consistent.
क्लियर हो गया यहां तक, ठीक है। Next question is question number twenty three, which of the following point lie on the y axis. पहले मुझे बताओ कौन सा पॉइंट वाई एक्सिस पर लाई करेगा, कौन सा पॉइंट जो वाई एक्सिस पर लाई करता है। जो पॉइंट वाई एक्सिस पर लाई करता है उसका एक्स वाला जो पॉइंट है वो क्या होगा, जीरो, यानी कि उस कोऑर्डिनेट का एब्सिसा क्या होना चाहिए, जीरो। जैसे कि for example zero comma five ये वाई एक्सिस पर है क्योंकि एक्स जीरो है। जीरो कॉमा ट्वेंटी वन ये भी क्या है आपका वाई एक्सिस पर लाई कर रहा है। तो क्या ए करेगा, ए वन कॉमा वन नहीं, एक्स क्या होना चाहिए जीरो, तो सीधा एक्स जिसका जीरो है वो बताओ। सी करेगा आपका, क्यों, सी का जो एक्स है वो जीरो है तो ये लाई करेगा। और डी वाई एक्सिस पर नहीं है, ओरिजिन पर करेगा क्योंकि उसका वाई भी जीरो है। वाई पॉइंट आपका एक कांस्टेंट नंबर होना चाहिए ग्रेटर देन जीरो या लेस देन जीरो। ई देखो, ई करेगा, ई क्या है आपका माइनस फाइव कॉमा जीरो, और एफ करेगा आपका, नहीं ई नहीं करेगा, ई नहीं करेगा, एक्स जीरो होना चाहिए तो ई नहीं करेगा आपका।
X half.
इसके बाद करेगा एफ, एफ करेगा जीरो कॉमा माइनस वन और एच करेगा जीरो कॉमा माइनस एट। ये आपके तीन पॉइंट्स लाई करेंगे। Is it clear? Clear हो गया यहाँ तक, ठीक है। जीरो जीरो होगा तो क्या कहोगे, वो एग्जैक्टली कहां पर लाई करेगा, ओरिजिन पर। क्लियर हो गया ये क्वेश्चन, ठीक है। Next question is question number twenty four, जिसके दो पार्ट्स हैं, यानी कि इसमें ऑप्शनल क्वेश्चन भी है। तो पहले फर्स्ट वाला पार्ट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का फर्स्ट वाला पार्ट क्या आपको सिंप्लीफाई करना है। सिंप्लीफाई किसको करना है, root three minus root two whole square को सिंप्लीफाई करना है। ये आपका क्वेश्चन चैप्टर वन से है। कहां से है, चैप्टर वन से। तो इसमें क्या यूज करोगे, using a minus b whole square. तो क्या होगा, a square plus b square minus two a b. इसका मतलब क्या हुआ, which implies root three minus root two whole square किसके इक्वल होगा, ए स्क्वायर। तो ये हो जाएगा root three square plus b square, तो क्या हो जाएगा plus root two square minus two a b. A की जगह क्या हो जाएगा रूट थ्री और बी की जगह क्या हो जाएगा रूट टू। अब मुझे बताओ रूट थ्री का स्क्वायर क्या होता है थ्री, रूट टू का स्क्वायर क्या होता है two, minus two, root three into root two क्या हो जाएगा root six, three plus two क्या हो जाएगा five minus two root six. कहना है this is the final answer, क्योंकि इसके आगे हम इसको सिंप्लीफाई नहीं कर सकते because ये आपका क्या है इरेशनल नंबर है और ये रैशनल नंबर है।
तो ये ट्वेंटी फोर के फर्स्ट पार्ट का आंसर हो गया। क्लियर हो गया यहाँ तक, ठीक है। Question number twenty four optional question, this is a very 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 important question. Find the value of a, आपको ए की वैल्यू फाइंड करनी है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का ये जो ऑप्शनल क्वेश्चन है इसमें क्या कहा जा रहा है, find the value of a, और गिवन इक्वेशन क्या है, six upon three root two minus two root three equal to three root two minus a root three.
Minus minus
आपको कहा जा रहा है अगर ये इसके इक्वल है तो ए की वैल्यू क्या होगी। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन आता है फर्स्ट स्टेप क्या होगा, we will rationalise this part. तो जब आप इसको रैशनलाइज करोगे तो क्या हो जाएगा, six by three root two minus two root three into three root two plus two root three हो गए।
Three
क्लियर हो गया यहाँ तक, ठीक है।
नीचे भी three root two plus two root
अपॉन में क्या आ जाएगा, three root two plus two root three और इक्वल टू में ये क्या हो जाएगा आपका three root two minus a root three.
three root
ये चीज क्लियर हो गई आपको, ठीक है। अब देखो जी, जब आप इसको सॉल्व करोगे तो क्या आ जाएगा, six within bracket three root two plus two root three, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए।
plus two
ए माइनस बी और ए प्लस बी क्या होता है,
A square minus B
minus b square
a square minus
b square
b square, क्या होता है, a square minus b square. ये चीज क्लियर हो गई, ठीक है। इक्वल टू में हो गया three root two minus a root three, equal to में क्या हो गया three root two minus a root three, ये क्लियर हो गया। आप देखो जी, ये हो जाएगा आपका सिक्स थ्री जा eighteen root two plus six two जा twelve root three upon three का स्क्वायर क्या होगा नाइन, रूट टू का स्क्वायर क्या होगा टू, तो मैं बोल सकता हूँ इसका स्क्वायर एटीन होगा, माइनस टू का स्क्वायर क्या होगा फोर, रूट थ्री का स्क्वायर क्या होगा थ्री, तो मैं बोल सकता हूँ ये ट्वेल्व होगा, इक्वल टू हो गया three root two minus a root three.
eighteen होगा।
इसमें कोई डाउट है तो बताओ, क्लियर हो गया यहाँ तक, ठीक है। अब आगे देखो जी, now eighteen ये हो गया एटीन माइनस ट्वेल्व क्या हो जाएगा सिक्स, तो आपका हो गया ये हो जाएगा eighteen root twelve minus twelve root three by six equal to
Sir eighteen root two
eight two sir two आएगा
yes eighteen root two, eighteen root two equal to three root two minus a root three. अब देखो जी, क्या मैं न्यूमरेटर को सेपरेट कर सकता हूँ? हम पहले भी पढ़ चुके हैं, हम न्यूमरेटर को क्या कर सकते हैं, सेपरेट कर सकते हैं। तो देखो जब आप न्यूमरेटर को सेपरेट करोगे तो ये क्या हो जाएगा eighteen root two by six minus twelve root three by six equal to क्या हो जाएगा three root two minus
minus
A root three.
a root three. ये क्लियर हो गया। सिक्स थ्री जा क्या हो जाएगा एटीन, तो ये हो गया थ्री रूट टू।
सिक्स टू जा क्या हो जाएगा ट्वेल्व, ये हो गया minus two root three equal to three root two minus a root three. तो जब आप कंपेयर करोगे, जब आप क्या करोगे कंपेयर, तो कंपेयर कैसे होता है देखो,
ऐसे सर।
थ्री रूट टू के साथ क्या दिखाई दे रहा है आपको थ्री रूट टू, ये इसके साथ हो गया, माइनस में ए रूट थ्री माइनस में टू रूट टू, इसका मतलब ए की वैल्यू क्या होगी, कंपेयरिंग बोथ इक्वेशन, क्या लिखोगे कंपेयरिंग
Both equation.
Both, या साइड्स भी कह सकते हो, कंपेयरिंग बोथ साइड्स। तो a equal to क्या आ जाएगा, देखो minus a equal to minus two है, तो माइनस से माइनस कैंसिल होके a की वैल्यू क्या आ जाएगी two, and this is the final answer of this question. और ऐसे बहुत क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, this is a very important question. Clear हो गया, ठीक है। Question is question number twenty five. इसका जो फर्स्ट पार्ट है देखो वो क्या था, height of a conical vessel is three point five centimetre. Question number twenty five क्या कहा जा रहा है, height of a conical vessel is three point five centimetre. Capacity, capacity का मतलब क्या होता है वॉल्यूम, वॉल्यूम क्या है आपका थ्री पॉइंट थ्री लीटर। अब पहले ये देखो ये सेंटीमीटर है लीटर है, तो लीटर को आ, लीटर को वॉल्यूम में क्या होगा क्यूबिक सेंटीमीटर, अगर सेम यूनिट पर जाना है तो अगर मैं थ्री पॉइंट थ्री को थाउजेंड से मल्टीप्लाई करता हूं तो ये हो जाएगा क्यूबिक सेंटीमीटर। क्यों? Because one litre is equal to thousand cubic centimetre. ये कहानी क्लियर है। डेसिमल रिमूव करोगे टेन आ जाएगा, जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, ये हो जाएगा double three double zero centimetre cube. पहले बताओ इतना क्लियर, क्लियर है यहाँ तक, ठीक है। आगे कहा जा रहा है find the diameter of its base. अब डायमीटर के लिए आपको क्या निकालना है, डायमीटर के लिए आपको क्या, हाँ जी पहले रेडियस निकालना होगा। डायमीटर के लिए क्या निकालना होगा, रेडियस। अब वॉल्यूम आपको किसका गिवन है, कोन का, तो बस ये बता दो वॉल्यूम ऑफ कोन क्या होता है, one by three pi r square h. अगर मैं आपसे पूछूं volume of cone, volume of cone, तो आप क्या कहोगे one by three pi r square h, यही होता है, राइट। अब देखो जी इक्वल टू क्या हो जाएगा वन बाय थ्री, पाई हो गया twenty two by seven, r आपको फाइंड करना है और h आपका कितना है थ्री पॉइंट फाइव और वॉल्यूम कितना है थर्टी थ्री हंड्रेड। कहानी क्लियर है, ये आपका वॉल्यूम ऑफ कोन आपको गिवन है। अब देखो आर स्क्वायर को छोड़ दो, बाकी सारी वैल्यू यहां ले जाओ, तो ये हो गया थर्टी थ्री हंड्रेड, जो डिवाइड हो रहा है यहां जाके क्या हो जाएगा मल्टीप्लाई, तो ये हो गया थ्री इंटू सेवन, ये मल्टीप्लाई यहां जाके क्या हो जाएगा डिवाइड, ये हो जाएगा ट्वेंटी टू और ये भी हो जाएगा थ्री पॉइंट फाइव, ये भी क्या हो जाएगा थ्री पॉइंट फाइव। कोई डाउट है तो बताओ, क्लियर है यहां तक, ठीक है। <clears throat> आगे देखो डेसिमल रिमूव करोगे तो यहाँ क्या हो जाएगा टेन, सेवन वन जा सेवन, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, टू वन जा टू, टू इलेवन, इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री, और कुछ कैंसिल होगा नहीं होगा, थ्री थ्री जा क्या होगा, थ्री थ्री जा क्या होगा नाइन, नाइन इंटू हंड्रेड लिख सकता हूँ इसको मैं डायरेक्टली, तो थ्री थ्री जा नाइन और डबल जीरो का मतलब इंटू हंड्रेड। अब नाइन किसका स्क्वायर होता है, थ्री का, और हंड्रेड किसका होता है, टेन का, तो ये इसका स्क्वायर हो गया, इसको इससे कैंसिल कर दो तो आर कितना आ गया आपका थर्टी, यानी कि थर्टी सेंटीमीटर। आपको क्या फाइंड करना है, डायमीटर। क्या फाइंड करना है, डायमीटर। तो डायमीटर किसके इक्वल होगा, टू are. To are का मतलब टू इंटू थर्टी, तो ये आपका हो गया सिक्सटी सेंटीमीटर। ये क्या हो गया आपका sixty centimetre. And this is the final answer of this question. Clear है यहाँ तक, क्लियर है? Question is question number twenty five का ये ऑप्शनल क्वेश्चन है, जो और वाला पार्ट है इसका। This is the optional question of question number twenty five. आपको क्या कहा जा रहा है, the radius and slant height of a cone. देखो आपको रेडियस ऑफ कोन और स्लांट हाइट यानी कि एल, स्लांट हाइट का मतलब क्या होता है एल, तो आपको स्लांट हाइट ऑफ कोन, ये क्या है आपका स्लांट हाइट और ये आपका क्या है रेडियस। आपको इसकी रेशियो गिवन है, वो कितना गिवन है, फोर बाय सेवन। कितना गिवन है, फोर बाय सेवन। इसके अलावा आपको कर्व्ड सरफेस एरिया गिवन है, that is seven ninety two centimetre square. तो फाइंड इट्स रेडियस, क्या फाइंड करना है आपको इसका रेडियस फाइंड करना है। क्या फाइंड करना है आपको इसका रेडियस। ये बात समझ में आ रही है, ठीक है। देखो जी, पहले आप ये देखो रेडियस ऑफ कोन और यहाँ पे क्या गिवन है, slant height of a cone. तो जब रेशियो गिवन है तो मैं ये कह सकता हूँ ना, देखो बेसिकली आपको रेडियस और स्लांट हाइट का रेशियो गिवन है फोर is to seven. तो मान लेते हैं let r is equal to four x, जब रेशियो गिवन है कुछ ऐसे ही करते हैं हम, और l is equal to seven x. According to the question curved surface area जो है आपका, कर्व्ड सरफेस एरिया किसका, कोन का, Of cone, वो कितना है seven ninety two centimetre square, ये गिवन है आपको।
Pi R L.
Curved surface area of cone का फॉर्मूला जो अभी आप बता रहे थे पाई आर एल, ये हो गया सेवन नाइनटी टू। पाई की वैल्यू क्या है twenty two by seven, r की वैल्यू क्या है फोर एक्स, एल की क्या होगी सेवन एक्स, इक्वल टू क्या हो गया सेवन नाइनटी टू। सेवन से सेवन कैंसिल कर दो, एक्स इंटू एक्स क्या हो जाएगा x square, forty four into twenty two हो गया एटी एट होगा, इक्वल टू क्या हो गया सेवन नाइनटी टू। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? ठीक है। अब देखो जी, अगर मैं आपसे पूछूं एक्स स्क्वायर की वैल्यू क्या होगी तो आपका क्या कहना होगा seven ninety two by eighty eight. मैंने कहा इलेवन एट जा एटी एट, इलेवन सेवन जा सेवेंटी सेवन और इलेवन टू जा एट नाइन जा सेवेंटी टू। तो एक्स स्क्वायर जो है आपका नाइन, नाइन का मतलब हो गया थ्री स्क्वायर, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई थ्री, एक्स की वैल्यू क्या आ गई थ्री। यहां तक क्लियर हो गया, एक्स की वैल्यू क्या हो गई आपकी थ्री, क्लियर है, ठीक है। अब क्या फाइंड करना है आपको, Find its radius.
दोनों
Now अगर रेडियस पूछा जा रहा है आपसे तो फोर एक्स, एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगा, थ्री पुट करोगे ये आ जाएगा ट्वेल्व सेंटीमीटर। एंड अगर आपसे स्लांट हाइट भी पूछा जाता तो आप क्या कहते हैं, L is equal to seven x, तो ये हो जाता seven into three equal to twenty one centimetre. And this is the final answer of this question. Clear हो गया यहाँ तक, ठीक है। Now we will proceed with our section C. Section C का जो आपका फर्स्ट क्वेश्चन है जो कि क्वेश्चन नंबर छब्बीस है इस सैंपल पेपर का। क्वेश्चन नंबर क्या है, क्वेश्चन क्या है आपका, सिंप्लीफाई करना है आपको। क्या करना है, सिंप्लीफाई। और आपको सिंप्लीफाई क्या करना है, root twenty five upon cubic root of sixty four plus two fifty six upon six twenty five raise to power minus one by four plus one by sixty four by one twenty five raise to power two by three, raise to power two by three. ये कहानी क्लियर है, ठीक है। अब ध्यान से देखो जी, ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर रूट क्या होगा पहले तो ये बताओ, ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर रूट क्या होगा, फाइव। और देखो क्या आप एग्री करते हो, इसका मतलब है sixty four raise to power one by three. जो रूट के अंदर वैल्यू होती है वो वन अपॉन में आती है, जो रूट के अंदर वैल्यू होती है उसका मतलब होता है वन बाय। पहले इतनी बात समझ में आ रही है, ठीक है। प्लस पावर माइनस में अगर मैं इसको रेसिप्रोकेट कर दूं six twenty five upon two fifty six तो पावर हो जाएगा वन बाय फोर, पावर क्या हो जाएगा वन बाय फोर। ये क्लियर हो गया। प्लस वन बाय और ये हो गया आपका sixty four by one twenty five raise to power two by three. इतनी बात समझ में आ रही है, ठीक है। आगे देखो जी, ये हो गया आपका फाइव, सिक्सटी फोर किसकी पावर थ्री होता है, फोर की, तो ये हो गया four raise to power three और one by three.
और इसे एम
Six twenty five किसकी पावर फोर होता है, five, five raise to power four. Two fifty six किसकी पावर फोर होता है, four, four raise to power four जो होता है वो आपका क्या होता है, टू फिफ्टी सिक्स। बात समझ में आ रही है, ठीक है। फिर ये हो गया पावर में one by four plus one by, अब देखो नीचे थ्री है, अब देखो सिक्सटी फोर किसकी पावर थ्री होता है, फोर, तो आपने लिखा four raise to power three.
ढाई सौ भी है।
One twenty five किसकी पावर थ्री होता है, five, five raise to power three, और ये हो गया पावर में टू बाय थ्री, पावर में क्या हो गया आपका टू बाय थ्री। ये क्लियर हो गया जी, ठीक है। अब आगे देखो, ये आपको पता है अगर ब्रैकेट हो तो पावर मल्टीप्लाई होती है, तो मैं डायरेक्टली थ्री से थ्री कैंसिल कर रहा हूँ, तो ये हो गया फाइव बाय फोर, ये क्या हो गया फाइव बाय फोर प्लस, क्या मैं इसको ऐसे ले सकता हूँ five by four raise to power four और इंटू में क्या है वन बाय फोर।
पढ़ा था ना आपने, a raise to power m upon b raise to power m जो होता है it is equal to a by b raise to power m होता है। इसी तरह से आप इसको क्या लिख सकते हो, वन अपॉन ये हो जाएगा four by five raise to power three into two by three into क्या हो जाएगा to by three.
By three. Two by
ये भी बात क्लियर हो गई, ठीक है। आगे देखो जी, थ्री से ये थ्री कैंसिल हो गया, फोर से फोर कैंसिल हो गया, ओवरऑल आपके पास क्या आ गया five by four plus five by four plus one by four, four का स्क्वायर क्या होगा सिक्सटीन, फाइव का स्क्वायर क्या होगा ट्वेंटी फाइव, और इसको रेसिप्रोकेट करोगे तो ये हो जाएगा twenty five by sixteen.
five.
Reciprocate करके ये क्या हो जाएगा twenty five by sixteen.
Twenty five by sixteen.
तो देखो क्या आ जाएगा हमारे पास, now what we will have five by four
Plus.
plus five by four reciprocate होके क्या हो जाएगा ट्वेंटी फाइव बाय सिक्सटीन। तो एल सी एम लोगे तो क्या आएगा सिक्सटीन, फोर के टेबल में सिक्सटीन, फोर पर फोर फाइव जा ट्वेंटी, फोर फोर जा सिक्सटीन, तो ये भी ट्वेंटी प्लस सिक्सटीन से सिक्सटीन कैंसिल ट्वेंटी फाइव, तो ये हो गया sixty five by sixteen and this is the final answer of this question.
Question.
Is it clear? ठीक है। Question number twenty seven, various modes of transport used by one eight five zero student of a school are given below. जैसे कि आपको इसमें यह दिखाया गया कि स्कूल बस से जाने वाले कितने बच्चे हैं, सिक्स फोर्टी, प्राइवेट बस से थ्री सिक्सटी, बाइसिकल से फोर नाइन्टी, रिक्शा से टू टेन और बाय फुट वन फिफ्टी। आपको बार ग्राफ से इसको डाटा को रिप्रेजेंट करना है। किससे करना है? बार ग्राफ से। तो बार ग्राफ के लिए हम एक्स एक्सिस और क्या ले लेते हैं, वाई एक्सिस। एक्स एक्सिस में हम ले लेते हैं मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्ट, क्या आ जाएगा modes of transport, और वाई एक्सिस में हमेशा नंबर आते हैं, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा number of students, number of students.
Mode of
यहाँ पर क्या आ जाएगा ओरिजिन आ जाएगा। अब हाईएस्ट वैल्यू जा रही है सिक्स फोर्टी, तो मैं इसको ले लेता हूँ हंड्रेड हंड्रेड, ये हो गया hundred,
jump two hundred
two hundred, three hundred, four hundred, five hundred, six hundred और सेवन हंड्रेड तक इसको ले लो।
four hundred, five hundred, six hundred,
फर्स्ट वैल्यू क्या है स्कूल बस की कितनी है, सिक्स फोर्टी तक है स्कूल बस की वैल्यू। तो देखो आपको पता है ना इक्वल इक्वल गैप देना होता है, तो मैं सिक्स फोर्टी तक मान लेता हूँ, यहाँ तक ये वैल्यू आएगी।
Yes sir. सामने
अपॉन नहीं
तो ये हो गया आपका स्कूल बस का, किसका हो गया स्कूल बस का।
अपॉन टेन स्क्वायर
उसके बाद नेक्स्ट वैल्यू क्या है, प्राइवेट बस थ्री सिक्सटी, तो यहाँ पे मान लेते हैं कहीं यहाँ कोई वैल्यू आएगी three sixty,
three sixty,
अब उसका जैसे साइन स्क्वायर है,
ये हो गया प्राइवेट बस, ठीक है। इक्वल इक्वल गैप देखिए बनाना होता है। फिर क्या है रिक्शा, रिक्शा बाइसिकल कितना फोर नाइन्टी, four hundred से थोड़ा सा नीचे, तो यहाँ मान लेते हैं,
four nine
स्क्वायर भी।
ये हो गया आपका बाइसिकल, ये हो गया आपका बाइसिकल। फिर रिक्शा का कितना two one zero, two hundred से थोड़ा सा ऊपर ले लेते हैं, यहाँ ले लेते हैं टू वन जीरो, ये हो गया आपका टू वन जीरो।
और फिर क्या आपका फुट का कितना वन फिफ्टी, तो इसका एग्जैक्टली सेंटर पे ले लो, ये हो गया बाय फुट, By foot.
Ten square.
तो ये हो गया एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस। ये जो है आपका वो किसका है, school bus.
School bus, private bus,
Private bus,
ये किसका है, प्राइवेट बस।
bicycle, रुक जाओ,
bicycle,
फिर किसका है, बाइसिकल।
rickshaw,
फिर क्या है, रिक्शा।
rickshaw, by foot,
rickshaw के बाद क्या, बाय फुट, और ये हो गया by foot. Bar graph, bar graph में क्या होता है देखो कि इक्वल इक्वल गैप होता है, सभी रेक्टेंगुलर ये जो बनते हैं आपके, इनके बीच में क्या होता है, equal gap. This is bar graph and this is the answer of this question. Is it clear? ठीक। Next question is question number twenty eight. A B C is a triangle right angle at C. आपको क्या कहा जा रहा है, A B C is a triangle right angle at C. तो मान लेते हैं ये एक ट्राइंगल है आपका A B C, right angle at C, तो यहाँ पे राइट एंगल है। और line through the mid point M, तो इसका मिड पॉइंट क्या ले लेते हैं, एम, इस हाइपोटेन्यूज का। एक यहाँ से आपने एक लाइन ड्रॉ किया है पैरेलल टू बी सी, तो यहाँ से आपने एक लाइन ड्रॉ किया है जो बी सी के क्या है, पैरेलल है। और ये ए सी को किस पॉइंट पे मीट कर रही है, डी पर। डी पर क्या कर रही है, मीट कर रही है, ठीक है। तो पहले जो गिवन है वो लिखो, given है right triangle
given A B C,
और right triangle A B C. Given क्या, right triangle A B C in which in which एक एंगल सी जो है आपका वो नाइन्टी डिग्री है, दूसरा जो एम डी लाइन है वो पैरेलल है बी सी के, तीसरा एम जो है आपका वो मिड पॉइंट है,
A B,
mid point है वो ए बी का। मिड पॉइंट होने का मतलब that is A M जो है आपका वो एम बी के इक्वल है, ए एम जो है आपका वो एम बी के इक्वल है। इतनी बात समझ में आ रही है, ठीक है। Now what we have to prove, इसमें तीन चीजें प्रूव करनी है आपको। पहला, D is the
mid point of A C,
D is the mid point of A C, D is the mid point of A C. दूसरा आपको प्रूव करना है M D perpendicular, आपको प्रूव करना है कि एम डी जो है वो परपेंडिकुलर होगा
M T,
A C
ए सी के, ठीक है जी। थर्ड पार्ट आपको जो प्रूव करना है वो क्या प्रूव करना है आपको कि सी एम जो है आपका it will be equal to A M, it is equal to half of A B, half of A B.
half,
वैसे ये तो देखो, ये अगर मिड पॉइंट है तो ये तो आप यहाँ से भी देखो ए एम एम बी के इक्वल है और ये हाफ ऑफ ए बी के इक्वल हुआ। अगर पूरा एट हुआ तो फोर फोर तो फोर एट का हाफ हुआ, ठीक है। अब D is the mid point of A C, ये तो आपका डायरेक्टली प्रूफ हो जाएगा। कैसे प्रूफ होगा आप कहोगे as M is the mid point of A B, M is the mid point of A B,
A B,
And यहां से जो लाइन ड्रॉ की है that is M D, वो पैरेलल है बी सी बी के। भैया अगर मिड पॉइंट से आप एक लाइन ड्रॉ करते हो और वो इसके पैरेलल है तो इसका मतलब क्या हुआ, डी बी क्या हुआ, मिड पॉइंट हुआ, by converse of mid point theorem. अगर हम किसी भी ट्राइंगल की एक साइड के मिड पॉइंट से एक लाइन ड्रॉ करते हैं जो थर्ड साइड के क्या है, पैरेलल है, तो वो जो जिस पॉइंट पर इंटरसेक्ट करता है वो पॉइंट भी क्या होता है, मिड पॉइंट होता है। तो आप कहोगे therefore D is the mid point of of A C. Reason by converse of mid point theorem, by converse of mid point theorem. तो फर्स्ट पार्ट क्या हो गया, प्रूफ। फर्स्ट पार्ट हो गया प्रूफ। अब आपको प्रूव करना है एमडी परपेंडिकुलर एसी, यानी कि आपको प्रूव करना है ये एंगल नाइंटी डिग्री होना चाहिए। मान लेते हैं ये एंगल वन है और ये एंगल टू है, ठीक है। अब आप क्या कहोगे, now D M is parallel to C B, agree करते हो,
D is parallel.
और डीसी is transversal, कह सकता हूं D C is transversal, therefore angle two जो है आपका वो एंगल वन के इक्वल होना चाहिए।
Trans
एंगल टू जो है वो एंगल वन के क्या होना चाहिए, इक्वल। क्यों, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल। अब एंगल वन जो है वो नाइंटी डिग्री है, that is angle two is equal to ninety degree because angle one ninety है, Because angle one क्या है, नाइंटी है।
Yes.
ये बात समझ में आ रही है, ठीक है। जैसे ही आपने प्रूव कर दिया तो आपने क्या प्रूव कर दिया, that is M D is perpendicular to A C. अब आ जाओ जी पार्ट थर्ड में, आपको क्या प्रूव करना है, C M is equal to A M is equal to half of A B. Now that's what we have to prove. अब इसके लिए क्या करोगे, देखो दो ट्राइंगल कंसीडर करो। आपको क्या कह रहा है सी एम, तो पहले तो आप इसको ज्वाइन करो, ठीक है। आप क्या लिखोगे, ज्वाइन ज्वाइन सी एम। फिर आप क्या कहोगे, in triangle in triangle A D M, in triangle A D M and triangle D C M. मैंने दो ट्राइंगल कंसीडर कर लिए, ये बात समझ में आ रही है, ठीक है। Can I say that A D is equal to D C?
A D is equal to D C.
अभी आपने प्रूव किया है because D is the mid point, D is the
Mid point
mid point of A C, अभी प्रूव किया आपने।
by the
mid point का मतलब यही हुआ। इसको एंगल टू है, इसको मैं ले लेता हूँ एंगल थ्री। तो कहने से that angle two जो है एंगल थ्री के इक्वल होगा, भाई ये नाइन्टी तो ये भी ninety, angle two equal to angle three each ninety degree. Prove करोगे angle two plus angle three क्या होगा, one eighty by linear pair, which implies angle three is equal to one eighty minus angle two, that is one eighty minus ninety equal to, तो ये रीजन भी दे दिया आपने।
degree
इसके अलावा देखो ये हो गया साइड, फिर हो गया एंगल, फिर ये side, D M is equal to D M, ये क्या है, कॉमन है, ये क्या है आपका कॉमन है। तो अगर ये कॉमन है तो आप क्या कहोगे, which implies which implies triangle A D M
E
is congruent to is congruent to triangle D C M by side angle side. और अगर ऐसा है तो मैं बोल सकता हूं यहां से A M is equal to C M, A M किसके इक्वल है, सी एम के, A M is equal to C M, और ये आपका क्या हो गया, by C P C T, by C P C T. अब आप क्वेश्चन में देखो आपको क्या कहा गया था कि M is the mid point of this. Now A M जो है वो एम बी के इक्वल है, हमने गिवन में लिखा था A M is equal to M B and M B is equal to half of A B, ये हमने किसमें मेंशन किया था, गिवन में। तो ये क्या था आपको गिवन, ये क्या था आपको गिवन। तो say this is equation one and this is equation two. तो फ्रॉम वन एंड टू क्या होगा, फ्रॉम वन एंड टू जो आपको प्रूव करना थर्ड पार्ट में क्या, C M equal to A M equal to half of A B, hence proved. हो गया question. Next question is question number twenty nine, find the solution of the linear equation. Question number twenty nine is आपको लीनियर इक्वेशन गिवन है, that is x plus two y equal to eight. क्यों कहा जा रहा है लीनियर इक्वेशन है, क्योंकि इसकी जो डिग्री है वो क्या है, वन है। डिग्री क्या है, वन। आपको कहा जा रहा है इस लीनियर इक्वेशन का सॉल्यूशन बताओ which represent a point on x axis. अब देखो फर्स्ट पार्ट में कहा जा रहा है सॉल्यूशन क्या होगा कि पॉइंट किस पर है, एक्स एक्सिस पर। पार्ट टू में क्या कहा जा रहा है कि जो पॉइंट है आपका वो किस पर है, वो है वाई एक्सिस पर। अब यहां से करने से पहले एक चीज तो क्लियर है आपको कि अगर पॉइंट एक्स एक्सिस पर है तो वाई जीरो होगा, तो वो जो भी सॉल्यूशन होगा वो डैश कॉमा जीरो होगा।
Yes sir.
Point Y axis पर है तो उसका एक्स जीरो होगा, तो आपको ये डैश की वैल्यू बतानी है बस। तो यानी कि पहले केस में यहाँ पर आपको यहाँ से x की वैल्यू निकालनी होगी। तो अगर मैं इसको सॉल्व करता हूँ तो x की वैल्यू क्या होगी, एट माइनस टू वाई।
Two Y.
अगर टेन थीटा होगा
अब y क्या है आपका, जीरो,
रूट थ्री, ठीक है,
Zero.
तो y की जगह जीरो पुट कर दो तो ये हो गया एट, तो यहाँ पर तो आ जाएगा एट।
करते हैं जब
दूसरे केस में अगर y axis पर पॉइंट है तो x zero है। अब देखो अगर ये x zero हो गया, ये x क्या हो गया जीरो, तो टू वाई इक्वल टू क्या हो गया एट, तो y की वैल्यू क्या फोर, तो ये हो गया इसका सॉल्यूशन। जब x axis पर कहेगा तो y की जगह जीरो पुट कर दोगे, जब y axis कहेगा तो x की जगह जीरो पुट कर दो। ये करना होता है ऐसे क्वेश्चन। क्लियर हो गया। Next question is read the bar graph in the figure. ये आपको बार ग्राफ गिवन है and answer the following question. What information is given by the bar graph. देखो ऐसे तो क्लियर नहीं हो रहा है, नीचे वाला पॉइंट पढ़ो। In which year the area under the sugar cane crop were the maximum and the minimum, यानी कि शुगर केन क्रॉप की बात हो रही है, उसका एरिया गिवन है। तो इन्फॉर्मेशन क्या गिवन है आपको, तो इसको देख के क्या समझ में आ रहा है, इन्फॉर्मेशन क्या गिवन है कि it is about it is about area, और वो भी एरिया किस में गिवन है आपको, in lakh hectares, in lakh hectares
Hectare. Hectare of sugar cane.
of sugar cane crop, of sugar cane
Sugar crop.
crop in different years, in different years.
Different years.
यही बताया गया ना किस ईयर में क्या था, या डिफरेंट पीरियड आप कह सकते हो, ठीक है। अच्छा, तो सेकंड पार्ट में क्या पूछा जा रहा है, in which year the area under the sugar were the maximum. Maximum तो nineteen eighty two eighty three, तो मैक्सिमम किस में है nineteen eighty two to eighty three, और मिनिमम किस पर है nineteen fifty two fifty one.
Yes sir. Eighty three. Nineteen fifty two fifty one. Fifty one.
फिर आपको क्या कहा जा रहा है, state whether true or false the area under the sugar cane crop in the year nineteen eighty two eighty three three times. अगर आप एटी टू एटी थ्री को देखो तो इसकी वैल्यू तो भैया थर्टी फोर है, और फिफ्टी फिफ्टी वन को देखो सिक्सटीन से थोड़ा सा ऊपर है, इसकी वैल्यू सेवनटीन है। अब ये थ्री टाइम्स थोड़ी ना है, ये इसका टू टाइम्स है, तो आपका क्या हो गया नो। तो आपसे पूछ रहा है क्या इतना है, आपका हो गया no, it is false, no it is not true. ये आप डायरेक्टली क्या कह सकते हो कि ये जो स्टेटमेंट है फॉल्स है, ये थ्री टाइम्स नहीं है, ये टू टाइम्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है क्वेश्चन नंबर थर्टी का ऑप्शनल क्वेश्चन है, आपको हिस्टोग्राम कंस्ट्रक्ट करना है। क्या कंस्ट्रक्ट करना है, हिस्टोग्राम। अब हिस्टोग्राम में क्या होता है आपका, बार ग्राफ में क्या होता है, इक्वल स्पेस होता है, इसमें स्पेस नहीं होता। तो ये आप एक्स एक्सिस ले लो, ये आप ले लो वाई एक्सिस। तो एक्स एक्सिस में क्या आएगा, मंथली स्कूल फी,
हाँ।
Monthly school fee.
School fee.
और वाई एक्सिस में क्या आएगा? Number of schools, number of school, number of schools. अब देखो जो वैल्यू है इसकी फ्रीक्वेंसी की, वो मैक्सिमम कहाँ तक जा रही है? फोर्टीन तक जा रही है, एटीन तक जा रही है। कहाँ तक जा रही है? एटीन तक।
Two के table
तो two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen,
six, eight, ten, twelve, fourteen,
Sixteen,
sixteen, eighteen और ट्वेंटी। फर्स्ट वैल्यू क्या है? अच्छा ये थर्टी है तो थर्टी थर्टी का गैप ले लो, thirty, sixty, ninety, one twenty, one fifty, one eighty, two hundred ten
nine, one, one fifty, one eighty, two hundred ten.
two forty,
और टू फोर्टी। पहले आपको कहा जा रहा है थर्टी टू सिक्सटी, ये वैल्यू जो है कितने स्कूलों की है? इतनी फीस पांच स्कूलों की है, तो ये आपका कुछ ऐसे बन जाएगा।
five.
एग्री करते हो?
Yes sir.
फिर सिक्सटी से सिक्सटी टू नाइन्टी कितने स्कूलों की फीस है? ट्वेल्व, तो ये एग्जैक्टली ट्वेल्व के आगे आ जाएगा। ये हो गया सिक्सटी टू नाइन्टी। फिर नाइन्टी टू वन ट्वेंटी कितने स्कूलों की फीस है? फोर्टीन, तो ये आपका हो गया फोर्टीन, ये आपका क्या हो गया फोर्टीन। फिर one twenty to one fifty eighteen, ये आपका क्या हो गया एटीन, ये क्या हो गया आपका एटीन। फिर one fifty to one eighty ten, तो ये आपका हो गया टेन, ये रहा आपका टेन, ठीक है। फिर क्या है नाइन, तो टेन से थोड़ा सा नीचे आ जाओ, ये नाइन हो जाएगा। और फिर क्या है आपका फोर, तो ये एग्जैक्टली फोर, तो ये हिस्टोग्राम होता है आपका एग्जैक्टली, ठीक है। जब ग्राफ पेपर में बनाओगे तो एग्जैक्टली इक्वल आएगी सारी चीज़ें, ठीक है। ये होता है, इसमें कोई गैप नहीं होता, सारा कंटिन्यूटी में बनता है। क्लियर हो गया, ठीक है। Next question is question number thirty one. If x plus two a is a factor of, देखो जो गिवन पॉलिनोमियल है सारा x variable में है, तो उसको हम क्या ले लेते हैं? P x.
P X
और पी एक्स की वैल्यू क्या है? X raise to power five minus four a square x raise to power three plus two x plus two a plus three.
minus x plus two x plus two a plus three.
अब क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है? अब आप लिखोगे because x plus two a is a factor of P x, is a factor of P x.
P P
तो फैक्टर से कौन सी थ्योरम बनती है? Factor theorem. कौन सी थ्योरम आती है? Factor theorem. तो आपका हो गया therefore, therefore by factor theorem, by
x
Factor
factor theorem. तो सबसे पहले आप इसके क्या निकालोगे? जीरो।
zero
तो x plus two ए का जीरो कैसे निकालोगे? इसको जीरो के इक्वल रखोगे तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी?
minus two
minus two a
Minus two a. X की वैल्यू क्या आ जाएगी? Minus two ए।
two a
तो क्या हो जाएगा? P of minus,
minus two
minus
by factor theorem P of minus two a zero के इक्वल होगा।
हाँ
अब P of minus two a का मतलब x की जगह क्या आएगा? माइनस टू ए। तो minus two a raise to power five minus four a square, x की जगह क्या आएगा? Minus two a raise to power three plus two, फिर x की जगह क्या आएगा minus two a plus two a plus three, और ये किसके इक्वल होगा, जीरो के इक्वल होगा।
Plus plus two
ये किसके इक्वल होगा, जीरो के। Minus two raise to power five minus thirty two a raise to power five, minus two raise to power three होगा माइनस एट, और माइनस माइनस क्या होगा प्लस एट फोर the thirty two, multiply करोगे बेस ए में पावर प्लस तो a raise to power five plus minus minus four a
two A
Four A
plus two a plus
plus
plus three zero.
three equal to zero. Clear है यहाँ तक? ये कैंसिल हो जाएगा तो ये हो जाएगा minus two a plus three यहाँ जाएगा तो माइनस थ्री, माइनस से माइनस कैंसिल, ए की वैल्यू क्या आएगी three by two, and this is the final answer of this question. Is it clear? और इसी के साथ आपका section C complete. Now in today's class will proceed with our section D, और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा that is question number thirty two. Question number thirty two. In each of the figure, पहला फिगर देखो, this is the given figure, this is A and this is B and C D is parallel to A B as per question. ये जो पॉइंट है आपका, ये क्या है आपका E। अब क्वेश्चन में आपको ये एंगल जो है थर्टी फाइव डिग्री की बना है, ये एंगल कितना की बना है आपको थर्टी फाइव डिग्री। ये बात समझ में आ रही है, ठीक है। और आपको कहा जा रहा है आपको x की वैल्यू फाइंड करनी है, किसकी वैल्यू फाइंड करनी है, x की। और ये जो एंगल है आपका वो कितना है सिक्सटी फाइव डिग्री, ये एंगल कितना है आपका सिक्सटी फाइव डिग्री। अब गिवन क्या है, as per given,
A B is parallel to C.
as per given information A B is parallel to C D, means ये जो लाइन है वो इस लाइन के क्या है, पैरेलल है। Find the value of x, आपको किसकी वैल्यू फाइंड करनी है, x की वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है जी। सबसे पहले आप ये देखो, इसको प्रूव करने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको एक कंस्ट्रक्शन करनी होगी। Say draw a line, draw a line P Q. तो आपने कंस्ट्रक्शन क्या किया, आपने क्या किया कंस्ट्रक्शन, आपने क्या किया कंस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्शन में क्या किया है, draw P Q parallel to A B, draw P Q parallel to A B, ठीक है। अब आप देखो, now P Q parallel to A B कैसे, बाय कंस्ट्रक्शन, बाय Construction.
Construction.
और ए बी जो है यानी कि सी डी जो है वो ए बी के पैरेलल है, है ना। ये क्या है आपका गिवन,
Given.
ये क्या है आपका, this information has been given, ये क्लियर हो गया, ठीक है। तो कहना ही say that which implies what, अब ए बी इसके भी पैरेलल है, इसके भी पैरेलल है, इसका मतलब ये हुआ कि पी क्यू और सी डी जो है वो भी पैरेलल होंगे। If two different lines are parallel to the same line and they are also parallel to each other, इसका मतलब पी क्यू जो है आपका, पी क्यू जो है ये भी सी डी के क्या होगा, पैरेलल होगा। ये बात समझ में आ रही है, ठीक है। अच्छा आप देखो, अब देखो A B is parallel to P Q. अब मैं ये वाला जो एंगल है ये तो आपको x find करना है, ये तो आपको पूरा x find करना है, राइट। ये पूरी वैल्यू कितनी है आपकी x, ये पूरी वैल्यू कितनी है आपकी x, जो आपको फाइंड करना है। मैं इस एंगल को वन ले रहा हूँ, इस एंगल को क्या ले रहा हूँ वन, और इस एंगल को ले रहा हूँ टू, इस एंगल को क्या ले रहा हूँ टू, ठीक है। मैंने आपको ये कहा A B is parallel to C D P Q, A B किसके पैरेलल है पी क्यू के। Can I say that and B is transversal, agree करते हो?
P
B is transversal, भाई ये इसके पैरेलल है और ये दो, ये ये जो लाइन है वो ट्रांसवर्सल है।
Trans
तो अगर ऐसा होगा तो एंगल एक सौ पैंतीस डिग्री के इक्वल होगा नहीं होगा, बाय ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल होगा, होगा ना। इसी तरह से आप ये देखो कि now P Q is parallel to C D, P Q is parallel to C D and and E D या D E, and E D is transversal, and E D is
D E transversal
transversal. तो अब क्या होगा, angle two जो होगा वो पैंसठ डिग्री के इक्वल होगा।
angle two
इसका रीजन भी क्या होगा, क्या इतनी बात समझ में आ रही है?
alternate interior
ठीक है, आपको फाइंड करना है ये पूरा एंगल x, तो x किस x किसके इक्वल होगा, angle one plus angle two. जो आपको x degree find करना है, पूरा x है ना आपका, ये जो आपको फाइंड करना है किसके इक्वल होगा, angle one plus angle two के इक्वल होगा, angle one plus angle two के इक्वल होगा। तो x degree की वैल्यू क्या, एंगल वन कितना आया thirty five, angle two sixty five degree.
plus six
तो कहना है that it will be equal to hundred degree and this is the final answer. Question number thirty two का ही आपका चॉइस वाला क्वेश्चन है। In the given figure, again इसमें आपको फिगर गिवन है, ये आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का चॉइस वाला क्वेश्चन है। फिगर आपकी क्या है, अगेन आपको एक लाइन गिवन है ए बी, आपको लाइन गिवन है A B, and there is another line that is C D, C and D, and this is the point E and this is the point F, and as per question this is the point G.
C D
अब अकॉर्डिंग टू the question ये आपका जो एंगल है वो P degree है, ये जो आपका एंगल है वो Q degree है, और ये जो आपका एंगल है वो R degree है। ठीक है, तो what has been given that A B is parallel to C D. What has been given that A B is parallel to C D, and what we have to prove,
A B is parallel to C D.
P plus
P
P plus Q
plus Q
plus Q minus R
minus R.
equal to one eighty degree.
is equal to one eighty degree, is equal to one eighty degree. इतनी बात समझ में आ रही है, is equal to one eighty is equal to one eighty degree,
Sir दिख नहीं रहा, sir दिख नहीं रहा इससे।
is equal to one eighty degree. Clear है यहाँ तक? ठीक है।
यहां तक क्लियर है, कोई डाउट तो नहीं है, ठीक है। P plus Q minus R equal to one eighty degree. तो अब देखो कैसे कर सकते हो इस क्वेश्चन को। अगेन अगेन अगर आप यहाँ पे देखो तो क्या नहीं से दैट, देखो यहाँ से मैं एक लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ, यहाँ से मैं क्या कर रहा हूँ, एक लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ, say the line is L M. तो आपने कंस्ट्रक्शन किया, क्या किया है, construction, draw A B parallel to L M या draw L M parallel to A B. आपने एक लाइन ड्रॉ की एल एम जो किसके पैरेलल है, ए बी के। आपने एक लाइन ड्रॉ की L M L to M जो किसके पैरेलल है, ए बी के। ये वाला पॉइंट तो आपका क्या है, एफ है, ठीक है जी। और ये भी लिख सकते हो आगे, passes through F, passes through passes through F, passes through point F. ये जो लाइन है आपकी पॉइंट एफ से पास हो रही है, ठीक है जी। अब देखो, अब हम आते हैं प्रूफ पर। किस पर आते हैं, प्रूफ पर। Can I say that first of all, देखो जो आपका ए बी है, एल एम जो है वो ए बी के पैरेलल है, ये तो कैसे, बाय कंस्ट्रक्शन, बाय कंस्ट्रक्शन। और सी डी जो है वो आपका ए बी के पैरेलल है, गिवन। ये क्या आपको गिवन है, ये क्या आपको गिवन है। इसका मतलब ये हो गया two different lines are parallel to the same line, they are also parallel to each other. तो इसका मतलब ये हो गया कि जो एल एम है वो सी डी के क्या होगा, पैरेलल होगा। एल एम है जो सी डी के क्या होगा, पैरेलल होगा। इतनी बात समझ में आ रही है, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, अगेन देखो ये पूरा जो एंगल है मैं इसको यहाँ लिख देता हूँ, ये आपका पूरा एंगल है क्यू डिग्री, मैं इसको ले रहा हूँ वन, इसको क्या ले रहा हूँ वन, इसको क्या ले रहा हूँ वन। ये बात समझ में आ रही है, ठीक है। Can I say that here A B is parallel to L M and E F is very good, E F is transversal, E F is transversal, कि भैया ये इसके पैरेलल है और ये क्या है, ट्रांसवर्सल है, ठीक है।
Transfer.
क्लियर हो गया यहाँ तक, ठीक है। अब देखो तो मैं बोल सकता हूं कि P degree plus angle one, ये वन एटी डिग्री के इक्वल होगा, को इंटीरियर एंगल्स, को इंटीरियर एंगल होगा, होगा ना, ठीक है। अच्छा अब इधर देखो, यहाँ देखो, यहाँ मैं ले रहा हूँ इसको एंगल टू, इसको क्या ले रहा हूँ, एंगल टू। क्या ना इसे that angle two जो है, देखो ये एंगल टू है, ये क्या है एंगल टू, ये किसके इक्वल होगा, आर के। एग्री करते हो, by alternate interior angle, by alternate interior angle, ठीक है, by alternate interior angle, angle two is equal to
Sir
Angle two is equal to, ये आपका कितना, हमें प्रूफ क्या करना है, P plus Q,
Minus R.
P plus Q minus R equal to one eighty degree. तो P plus one कितना आ गया आपका, वन एट्टी डिग्री। कितना आ गया आपका, वन एट्टी डिग्री। और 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 एक काम करो, इसको एंगल थ्री ले लो, इसको क्या ले लो, एंगल थ्री, ठीक है। नाउ क्या आप एग्री करते हो कि angle three plus R degree equal to one eighty होगा? एंगल थ्री प्लस are ये पूरा वन एट्टी होगा, क्यों होगा? Linear pair. क्यों होगा? Linear pair. तो एंगल थ्री की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन एट्टी माइनस are, या फिर इसको अभी ऐसे ही रहने दो। ये हो गया आपका लीनियर पेयर, ये एग्री करते हो, ठीक है। अब इसको आप ले लो इक्वेशन वन, इसको ले लो equation two, from one and two, from one and two, right hand side same है, तो लेफ्ट हैंड साइड क्या होगी, angle P plus angle one किसके इक्वल होगा, angle three plus angle R के। किसके इक्वल होगा, angle three plus angle R के। ये बात समझ में आ रही है आपको, क्लियर है यहाँ तक, ठीक है। अब देखो जी, आपको क्या चाहिए, P plus Q, P plus Q, ये वन है आपका और ये क्या है आपका थ्री, ये थ्री प्लस are है, ठीक है। अब आप ये देखो, सही हो गया इक्वेशन थ्री, ये क्या हो गया equation three. Now can I say that L M जो है आपका वो सी डी के पैरेलल है। एल एम किसके पैरेलल है, सी डी के, and F G is
Is transverse.
Transverse.
F G is transversal, F G is transversal. तो क्या होगा, angle two plus angle three किसके इक्वल होगा, वन एटी के। तो एंगल थ्री इक्वल टू क्या हो जाएगा, one eighty minus angle two होगा नहीं होगा? ये उठा के यहां पुट कर दो, putting value of angle three in equation three, यहां पुट करो तो ये हो जाएगा angle P plus angle one, angle three की जगह क्या आ जाएगा, one eighty minus angle two plus angle R. ये बात समझ में आ रही है, क्लियर है यहाँ तक, ठीक है। अब ये माइनस यहाँ जाके क्या हो जाएगा, प्लस, ये प्लस यहाँ जाके क्या हो जाएगा, माइनस, इक्वल टू क्या हो जाएगा, one eighty. One plus two, one plus two, ये पूरा तो टू क्यू है, One plus two, तो मैं इसको ले सकता हूँ angle P plus angle Q minus angle R equal to one eighty degree.
Yes sir. Plus.
आपने ऐसा इसको क्यों लिखा Q, because angle one plus angle two किसके इक्वल है, क्यू डिग्री के। तो ये तो प्रूव करना था, ये तो आपको प्रूव करना था। बात समझ में आ रही है, क्लियर है यहाँ तक, ठीक है। इसी क्वेश्चन को हम एक और मेथड से कर सकते हैं, मैं, मैं आपको मेथड टू बता रहा हूँ। कंस्ट्रक्शन तक तो आपको सारा सेम ही रहेगा, कंस्ट्रक्शन तक आपका प्रोसेस क्या रहेगा, सारा सेम। देखो, can I say that angle A E F, angle A E F plus angle E F L, E F L equal to one eighty degree. Why? Co interior angle, co interior angle.
जो ए ई एफ है वो क्या हो गया आपका पी डिग्री, और जो ई एफ एल है ये आपका कितना है वन, तो ये हो गया आपका एंगल वन इक्वल टू कितना हो गया वन एटी डिग्री। इतनी बात समझ में आ रही है? इसको ले लो equation one. Now can I say that angle L F G also, angle L F G is equal to angle F G D, reason alternate interior angle. तो एंगल एल एफ जी जो है आपका वो क्या है एंगल टू, और ये हो गया आपका आर डिग्री. इसको ले लेते हैं इक्वेशन टू, इसको ले लेते हैं equation two, this is equation two. ये बात समझ में आ रही है? ठीक है। अब देखो, can I say that angle L F G, क्या नहीं angle E F L, now angle E F L equal to E F L को मैं लिख सकता हूँ, देखो ये जो पूरा एंगल है ये वाला, इस पूरे एंगल में से equal to angle E F G में से मैं माइनस कर दूं एल एफ जी, तो इसी के तो इक्वल होगा। अगर आप इस पूरे एंगल में से ये टू हटा दो तो वन ही तो बचा, तो मानते हो इसके इक्वल होगा, मानते हो? ठीक है। तो इसका मतलब ये हो गया E F G, E F G ये पूरा एंगल तो कितना है क्यू, तो इसकी जगह तो आ गया क्यू, और L F G, L F G कितना है आपका एंगल टू, और एंगल टू किसके इक्वल है Q minus R by equation two, by equation two, two किसके इक्वल है आर के इक्वल है।
Q R T.
यहां तक कोई भी डाउट है तो पूछ सकते हो, क्लियर है यहां तक? ठीक है। अब देखो ये ई एफ एल आ गया, ये क्या आ गया ई एफ एल। अब जो ई एफ एल है, ई एफ एल ये है क्या एंगल वन, तो इसका मतलब एंगल वन की वैल्यू क्या आ गई क्यू डिग्री माइनस are. अब ये जो एंगल वन की वैल्यू आई है इसको वन में पुट कर दो, putting value of angle one in equation one, तो क्या हो जाएगा पी डिग्री वन की जगह क्या आ जाएगा Q degree minus R degree equal to one eighty degree, hence proof. ये दूसरा मेथड है। अब जो इजी लगे वो आप देख लेना, पॉसिबिलिटी में जो जो मेथड है मैंने आपको दोनों बता दिया, क्लियर है? ठीक है। Question is question number thirty three, a cloth having an area of one sixty five metre square is shaped into the form of a conical tent. Conical tent तो कुछ इस तरह की शेप में होगा।
इसमें वैसे ही हो गया।
अब इसका एरिया आपको गिवन है, क्या गिवन है एरिया। एज पर क्वेश्चन इसका एरिया जो गिवन है वो कितना है वन सिक्सटी फाइव मीटर स्क्वायर। ये टेंट है। अब एक बात बताओ, टेंट है तो सारा का सारा कपड़ा यहीं तो यूज हुआ होगा, ये तो खाली होता है
Total
curve surface area, क्योंकि नीचे वाला तो ओपन है सारा। तो इसका मतलब ये जो एरिया है वो क्या है, curved surface area of cone है। पहले इतनी बात समझ में आ रही है? ये आपको गिवन है one sixty five metre square.
फिर कहा जा रहा है shaped into the form of a conical tent of radius, इसका रेडियस कितना है?
Five
Five.
Radius है फाइव मीटर, फाइव मीटर है सेंटीमीटर मीटर, तो यहाँ पे रेडियस गिवन है आपको फाइव मीटर, ठीक है जी।
meter.
फर्स्ट पार्ट में कहा जा रहा है how many students can sit in the tent if a student on an average occupies five point seven metre square on the ground. देखो जी टेंट में जो टेंट का ये है ना पूरा एरिया, अब जो भी मान लो ये एक बच्चा है और ये बच्चा जो है कितना एरिया ऑक्यूपाई करता है, five by seven metre square area occupy करता है एज पर क्वेश्चन कि area occupy by one student, area occupy by one student, area occupy by one student कितना एरिया ऑक्यूपाई करता है, five by seven metre square, five by seven metre square.
Occupy.
तो आपको कहा जा रहा है ये जो है इसी के नीचे देखो ये पूरा सर्कल है मान लो, इसके नीचे तो हम सारे, तो हम जो बैठेंगे जितने जो भी बैठेगा वो इसी सर्कल के नीचे ही बैठेगा ना, इसके अंडर तो यही आएगा ना जितने सर्कल का एरिया है। तो आपसे पूछा कितने स्टूडेंट जो है वो इसके नीचे बैठ सकते हैं। देखो how many students can sit in the tent if a student on an average occupy five by seven metre square on the ground, यानी कि अगर एक बच्चा on an average five by seven metre square area occupy करता है तो इतने एरिया के नीचे कितने बच्चे बैठ पाएंगे। तो देखो number of student, number of student can sit under conical tent, under conical tent वो किसके इक्वल होगा, is equal to total area क्या है जिसके नीचे वो बैठ रहे हैं circle, is equal to area of base of cone upon area occupy by one student, upon area occupy by one student. भैया जितना टोटल एरिया वो निकाल दो और एक बच्चा जितना एरिया ऑक्यूपाई कर रहा है उससे डिवाइड कर दो तो पता लग जाए कितने बच्चे आएंगे। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? ठीक है। अब बेस का मतलब हो गया एरिया ऑफ सर्कल, तो ये हो गया पाई आर स्क्वायर, और area occupy by one student कितना हो गया फाइव बाय सेवन, एग्री करते हो?
Yes, sir.
पाई की value twenty two by seven, radius है आपका फाइव बाय फाइव, इसको न्यूमरेटर में लेके जाओगे तो ये भी हो जाएगा सेवन बाय फाइव, फाइव से फाइव कैंसिल, सेवन से सेवन कैंसिल, तो फाइव टू जा टेन, यानी कि वन हंड्रेड इलेवन स्टूडेंट जो वन हंड्रेड टेन स्टूडेंट जो है वो इस टेंट के नीचे बैठ सकते हैं इस कंडीशन के हिसाब से। तो फर्स्ट पार्ट क्लियर, कोई डाउट हो गया? ठीक है, तो ये हो गया आपका first part.
Find the vertical.
अब सेकंड पार्ट में क्या आ जा रहा है, find the volume of cone, find the volume of cone, find the volume of cone. अब देखो, अब वॉल्यूम ऑफ कॉन जो होता है, वॉल्यूम ऑफ कॉन क्या होता है जी?
One by three pi.
Very good, one by three pi r square h. R तो है लेकिन आपको एच निकालना होगा, और एच से पहले क्या निकालना होगा? स्लांट हाइट, एटलीस्ट दो होगा तभी तो तीसरी वैल्यू आएगी। अब यहाँ आ जाओ equation one, from equation one, from equation one curved surface area of cone कितना है? One sixty five.
Sixty five.
Curved surface area of cone कितना है? वन सिक्सटी फाइव, तो ये होता है पाई आर एल, तो ये हो गया वन सिक्सटी फाइव। पाई होता है twenty two by seven, R है आपका फाइव, तो एल आपको निकालना है, ये कुछ ऐसा हो जाएगा। तो एल इक्वल टू क्या हो जाएगा? वन सिक्सटी फाइव, ये डिवाइड यहाँ जाके मल्टीप्लाई, और ट्वेंटी टू इंटू फाइव से क्या हो जाएगा? डिवाइड हो जाएगा। ट्वेंटी टू इंटू फाइव से क्या हो जाएगा? डिवाइड हो जाएगा। यहाँ तक कोई डाउट है तो बताओ, क्लियर है यहाँ तक? ठीक है। अब देखो जी, फाइव थ्री जा फिफ्टीन और फाइव थ्री जा फिफ्टीन, ये क्लियर हो गया, ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया, ठीक है। उसके बाद इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री। तो बेसिकली अगर मैं एल की वैल्यू पूछूं तो आप कहोगे सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन बाय टू आ रही है, जो आपका हो गया टेन पॉइंट फाइव मीटर। कितना हो गया? टेन पॉइंट फाइव मीटर। ये बात समझ में आ रही है, ठीक है। तो आपका ये एल आ गया। नाउ आपको पता है एल स्क्वायर इक्वल टू क्या होता है? R square plus h square. तो एच स्क्वायर इक्वल टू क्या होगा? L square minus r square. तो एच इक्वल टू क्या हो जाएगा? Square root of L square minus r square, यही होगा आपका, ठीक है जी। तो एच इक्वल टू क्या हो जाएगा? H equal to square root of, h equal to क्या हो जाएगा? Square root of L square. L कितना है? टेन पॉइंट फाइव, तो ये हो जाएगा ten point five square minus r, ये हो जाएगा फाइव स्क्वायर। कितना हो जाएगा? Five square. तो कोई बताएगा one zero five one zero five, जल्दी करना, अरे कैलकुलेटर कर लो यार। वन जीरो फाइव का स्क्वायर मैं ही करूँ क्या? तो टेन पॉइंट फाइव का स्क्वायर यानी कि one zero five into one zero five, five five जा ट्वेंटी फाइव, फाइव जीरो जा टू और फाइव वन जा फाइव, जीरो जीरो जीरो, और ये हो गया five zero one, five two ten, one one zero two five, one one zero two five. तो one one zero two five, decimal यहाँ पे भी है डेसिमल, तो डेसिमल दो डिजिट से पहले आ जाएगा और माइनस में फाइव का स्क्वायर क्या हो गया? Twenty five. अब one one zero point two five को ट्वेंटी से मैं इसमें से ट्वेंटी फाइव माइनस कर तो five two eighty five point two five.
Eighty five point two five.
तो ये आ गया आपका eighty five point two five. अब eighty five point two five का हमें क्या निकालना है, स्क्वायर रूट। तो लॉन्ग डिवीजन मेथड से ये पेयर बन गया, ये भी आपका क्या बन गया, पेयर। तो ये पेयर बन गया तो क्या हो जाएगा, नाइन नाइन जा eighty one, five minus one four, ये डेसिमल आ जाएगा, पूरा पेयर नीचे आ जाएगा टू फाइव। नाइन का डबल करोगे तो क्या होगा, एटीन, क्या होगा एटीन। अब ये I think three पर तो नहीं जाएगा, थ्री थ्री जा नाइन, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, यस ये टू पर जाएगा, टू टू जा फोर, एट टू जा सिक्सटीन, टू वन जा टू और वन थ्री, तो nine point two three sixty four. तो अप्रोक्सीमेट मान के चलो ये आएगा आपका nine point two metre approx. कोई डाउट है तो बताओ। तो आपका क्या आ गया, ये एच आ गया, ये आपका क्या आ गया, एच आ गया। क्लियर है यहाँ तक, ठीक है। अब आपको क्या निकालना है, वॉल्यूम। अब आपको क्या फाइंड करना है, वॉल्यूम ऑफ कोन। तो वॉल्यूम ऑफ कोन क्या हो जाएगा, one by three pi, pi कितना होता है twenty two by seven, R कितना है फाइव इंटू फाइव, और एच की जगह क्या आ जाएगा नाइन पॉइंट टू।
Seven.
Five nine point two.
तो कुछ कैंसिल होगा यहाँ पर,
Sir इसमें हटा
नहीं हो रहा ना, डेसिमल हटा दो तो यहाँ पे क्या आ जाएगा टेन, फाइव टू जा टेन कर दो, टू फोर जा eight, one two two six जा ट्वेल्व, यही होगा और तो कुछ नहीं होगा। तो नहीं हो रहा तो फिर सेवन थ्री जा कितना कर दो ट्वेंटी वन, और फाइव टू जा टेन, फाइव टू जा टेन और वन इलेवन, और इंटू फोर्टी सिक्स करो, दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो आएगा five zero six zero, divided by क्या डिवाइड करोगे तो आपका आएगा two four zero point nine, और वॉल्यूम है तो क्या हो जाएगा मीटर क्यूब, और ब्रैकेट में क्या आ जाएगा आपका approx. And this is the final answer of this question. Next question is question number thirty four. Perimeter of a triangular field is four twenty meter and its side are in the ratio. आपको साइड्स का रेशियो गिवन है, तो साइड्स को हम ले लेते हैं, let A is equal to, पहला रेशियो वैल्यू क्या है सिक्स, तो इसको सिक्स एक्स ले लो, तो बी इक्वल टू क्या हो जाएगा Seven x, और सी इक्वल टू क्या हो जाएगा eight x.
Seven X.
According to the question perimeter of triangle आपको गिवन है और वो कितना है फोर ट्वेंटी मीटर, तो आपको कहा जा रहा है इसका एरिया बताना है। क्या बताना है, एरिया। पेरीमीटर का मतलब side plus side plus side, means A plus B plus C, ये कितना है फोर ट्वेंटी, ए कितना है six x, B
Seven X.
seven x
C और ये कितना हो गया four twenty, eight plus six fourteen, fourteen plus seven twenty one, तो ये हो गया आपका
Eight X.
twenty
twenty one x, कितना हो गया twenty one x equal to कितना हो गया फोर ट्वेंटी, तो एक्स की वैल्यू क्या four twenty by twenty one, तो सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, या ट्वेंटी वन से सीधा कर दो, ट्वेंटी वन टू जा फोर्टी टू और जीरो, तो एक्स कितना आ गया ट्वेंटी, एक्स कितना आ गया आपका ट्वेंटी। ये बात समझ में आ रही है, क्लियर है, ठीक है। Which implies A equal to क्या होगा सिक्स इंटू ट्वेंटी, तो कितना हो गया वन ट्वेंटी मीटर।
B equal to क्या होगा, सेवन इंटू ट्वेंटी, तो ये हो गया one forty metre. C equal to क्या होगा, एट इंटू ट्वेंटी, तो ये हो गया one sixty metre.
One sixty metre.
अब Heron's formula, by Heron's formula, by
Formula. Heron's formula.
Heron's formula, area equal to क्या होता है, एरिया ऑफ ट्राइंगल क्या होता है आपका, S
Formula. S S
sir बाद में लूंगा, पहले मैं ये कर लूँ।
S
S S minus A S minus S minus C.
S minus A, S minus B और एस माइनस सी, यही होता है।
Yes sir.
यही आपका क्या होता है, एरिया होता है। क्लियर हो गया यहाँ तक, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल एस की वैल्यू क्या होगी, A plus B plus C by two. तो एस क्या हो जाएगा, one twenty plus one forty plus one sixty divided by two. तो one sixty, one forty, one twenty, zero, ten और टू ट्वेल्व, थ्री और one four, four twenty by two, that is two one zero metre.
Four four
कितना आ गया, to one zero metre.
zero
तो अब देखो, now area is equal to root S, तो ये हो गया टू वन जीरो, फिर एस माइनस ए, तो two one zero minus A कितना हो जाएगा, one twenty, S minus B two one zero minus one forty और S minus C
twenty one forty in two hundred ten in
two hundred ten minus one sixty.
one sixty
कोई डाउट है तो बताओ, क्लियर है यहाँ तक, ठीक है। अब देखो जी, ट्वेंटी वन को आप लिख सकते हो ट्वेंटी वन इंटू टेन, और ये हो जाएगा zero, eleven minus two nine, ninety हो गया ना, नाइन्टी, और ये हो जाएगा जीरो और इलेवन माइनस फोर सेवन, और ये हो जाएगा जीरो और eleven minus six five, eleven minus six कितना हो गया, फाइव। अब देखो जी, ये हो गया आपका twenty one, seven three जा twenty one into ten, nine का स्क्वायर रूट होता है तो नाइन इंटू टेन कर देते हैं, इसको सेवन इंटू टेन कर दो और इसको कर दो फाइव इंटू टेन।
seven three
अब जरा पेयरिंग करो, सबसे पहला पेयर किसका देखो, ये टेन का पेयर बन गया तो ये टेन, फिर इस टेन का पेयर हो गया तो ये भी टेन, इस सेवन का पेयर आ गया ये भी नाइन का स्क्वायर रूट थ्री, नाइन तो अपने आप ही पेयर होता है।
ten और ये सेवन का
फिर बचा क्या, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, इसका पेयर नहीं बना, इसको छोड़ दो।
तो क्या आएगा, सेवन थ्री जा twenty one, twenty one hundred into three root fifteen, ये सेवन थ्री जा twenty one, twenty one hundred root fifteen. तो फाइनल आंसर क्या होगा आपका, twenty one hundred root fifteen metre square and this is the final answer of this question. Is it clear? Question is question number thirty five, using factor theorem factorize the polynomial, factorize the polynomial. इस क्वेश्चन को हम ऐसे कर लेते हैं। Next question is question number thirty five, factorize the polynomial. आपको इसको फैक्टराइज करना है, आपको क्या करना है, फैक्टराइज करना है। F x is equal to, या इसको पी एक्स ले लेते हैं, जो आपका गिवन पॉलिनोमियल है ये क्या हो गया पी एक्स, तो ये कितना हो जाएगा x cube minus three x square
X cube minus
Minus minus
minus nine x minus five. ठीक है जी। तो सबसे पहले क्या होता है, hit and trial method, by hit and trial method, by
yes sir.
और पूरा आ रहा है
hit and trial method.
Method.
देखो कांस्टेंट टर्म फाइव है, फाइव के पॉसिबल फैक्टर वन और फाइव, प्लस माइनस वन और प्लस माइनस फाइव, तो इसे put x equal to one, x की जगह क्या पुट किया वन, तो पी ऑफ वन क्या हो जाएगा one cube minus three one square minus nine into one minus five, तो one minus three minus nine minus five,
O one cube minus
point four minus twenty
तो ये तो जीरो के इक्वल नहीं आएगा। अब क्या करते हैं, put x equal to minus one,
minus one
one point four.
तो पी ऑफ माइनस वन क्या हो जाएगा, minus one raise to power three minus one raise to power two minus one और माइनस फाइव, ये हो गया माइनस वन, ये माइनस थ्री प्लस नाइन और माइनस फाइव, तो ये भी माइनस नाइन प्लस नाइन, ये आ गया आपका जीरो।
minus one
इसका मतलब ये हो गया कि x की जगह माइनस वन था, इसको यहाँ लेके जाओ, therefore x plus one is one of the factor of
P x
is one of the factor of P x. ये x plus one जो है आपका one of the factor of क्या है, पी एक्स है। इतनी बात समझ में आ रही है, क्लियर है यहाँ तक? ठीक है।
क्या सेट करना था?
अब आपका एक फैक्टर क्या आ गया, x plus one, तो रिमेनिंग फैक्टर के लिए हम क्या करेंगे, x plus one से
plus one.
डिवाइड करें।
डिवाइड करेंगे इस पॉलिनोमियल को, क्योंकि इसका फैक्टर तो पूरा इसको डिवाइड करेगा।
Yes sir. हाँ।
X cube से x को डिवाइड करोगे क्या आएगा, x square, तो ये हो गया x cube, one into x square क्या हो जाएगा प्लस एक्स स्क्वायर, ये माइनस और ये माइनस, ये कैंसिल, ये हो गया आपका minus four x square minus nine x और क्या हो गया माइनस फाइव, क्या हो गया माइनस फाइव, ये क्लियर हो गया। माइनस फोर एक्स स्क्वायर को एक्स से डिवाइड करोगे क्या आएगा माइनस फोर एक्स, तो ये हो गया minus four x square plus minus क्या हो गया माइनस फोर एक्स, ये क्लियर हो गया, ठीक है। ये हो गया प्लस और ये हो गया प्लस, ये cancel, minus nine plus four क्या हो जाएगा माइनस फाइव एक्स और ये हो गया minus five, minus five x x को डिवाइड करोगे क्या आएगा माइनस फाइव, तो ये हो जाएगा माइनस फाइव एक्स और प्लस माइनस माइनस फाइव, तो ये जीरो आ गया जो आना भी चाहिए था, ठीक है।
कैंसिल हो गया।
अब रिमेनिंग फैक्टर के लिए इसको क्या करोगे फैक्टराइज, तो आप क्या करोगे now
area area कितना होगा?
factorize
Pi r
X square minus four x minus five, five के ऐसे फैक्टर बनाओ कि माइनस फोर, तो ये हो जाएगा plus x minus five x minus five. X common लोगे तो क्या हो जाएगा x plus one, minus five common लोगे तो क्या हो जाएगा एक्स प्लस वन। तो कॉमन फैक्टर क्या है एक्स प्लस वन और x minus five. Therefore required factors are, required factors are क्या होगा एक्स प्लस वन,
कितना
फिर एक्स प्लस वन,
फिर एक्स माइनस फाइव।
उल्टा आ रहा है।
डिग्री आपकी थ्री थी तो तीन ही फैक्टर आने चाहिए। And this is the final answer of this question. Is it clear? ठीक है, और इसी के साथ हमारा section D complete. Now in today's class will proceed with our section E. Now in today's class will proceed with our section E, which is the case study. First question is question number thirty-six. First question is question number thirty-six. Question is, Peter, Kevin, James, Rita and Veena were studied of class nine B at Government Senior Secondary School Sector five Gurgaon. Once the teacher told Peter to think a number X. अब टीचर ने पीटर को क्या कहा है कि आप एक नंबर के बारे में सोचो और वो नंबर क्या है X। ये बात समझ में आ रही है? ठीक है। Once the teacher told Peter to think a number X and to Kevin to think another number Y. और केविन को जो नंबर सोचने के लिए कहा गया है वो नंबर क्या है Y। Kevin को जो नंबर सोचने के लिए कहा गया वो नंबर क्या है Y है। That number is Y. ये क्लियर हो गया। So that the difference of the number is ten. So that the difference of the number is ten. इसका मतलब ये हो गया। अब क्वेश्चन में ये भी कहा जा रहा है, अगर आप देखो तो कि x is greater than y लिखा हुआ है, तो अकॉर्डिंग टू the question जो इक्वेशन बन रही है x और y को लेके वो क्या है कि x minus y equal to ten से इक्वेशन नंबर वन। इतनी बात समझ में आ रही है? ठीक है। फिर क्या कहा जा रहा है आपको, now the teacher asked James to add double of the Peter's number. अब टीचर ने जेम्स को क्या कहा, टीचर ने जेम्स को कहा कि जो पीटर का नंबर आप उसका डबल कर दो तो क्या हो जाएगा टू एक्स हो जाएगा। फिर कहा जा रहा है to add double of Peter's number, जो पीटर्स का नंबर है उसका डबल इसमें ऐड कर दो तो क्या हो जाएगा टू वाई। टीचर ने जेम्स को क्या कहा कि जो भी पीटर का नंबर है उसका डबल कर दो और इसमें ऐड कर दो जो केविन का नंबर है उसका डबल, तो टू वाई इसमें ऐड हो जाएगा। टू वाई इसमें क्या हो जाएगा। Now the teacher asked James to add double of Peter's number and that and that three times of Kevin's number. नहीं नहीं नहीं, now the teacher asked James to add double of Peter's number and three times of Kevin's number, three y.
Three Y.
क्या कहा जा रहा है थ्री वाई, और ये क्या हो जाएगा आपका वन ट्वेंटी। तो एक इक्वेशन ये, एक इक्वेशन ये, दो इक्वेशन बन गई।
Yes sir.
अब Rita just entered in the class, she did not know any number. अब रीटा भी जस्ट क्लास में एंटर, उसको किसी नंबर का नहीं पता। Teacher said to Rita to form first equation with two variable x and y. तो टीचर ने कहा कि भैया जो कंडीशन थी उसके हिसाब से फर्स्ट इक्वेशन क्या होगी, तो फर्स्ट इक्वेशन ये होगी,
X minus y.
One point
First equation ये होगी आपकी, ठीक है। Now teacher told Rita to find the value of x and y. Now Veena just entered the class, so the teacher told her to form second equation. तो सेकंड इक्वेशन ये, first ये, सेकंड ये, समझ आ रहा है।
Two
तो what are the equation formed by Rita. तो रीटा जो इक्वेशन बनाएगी, तो फर्स्ट पार्ट का आंसर तो ये हो गया, this is the answer of part one, कि रीटा जो इक्वेशन बनाएगी वो होगी x minus y equal to ten. Part two में आ जाओ, पार्ट टू में क्या कहा जा रहा है, what was the equation formed by Veena. Veena जो इक्वेशन बनाएगी वो क्या होगी, two x plus three y equal to one twenty. ये पार्ट टू का आंसर है। Which number did Peter think and which number did Kevin think, यानी कि आपको x और y की वैल्यू फाइंड करनी है, आपको x और y की वैल्यू फाइंड करनी है। ये बात समझ में आ रही है, ठीक है। अब देखो जी, तो ये आपके पास दो इक्वेशन है, this is the equation one, this is the equation two. अब इसको कैसे सॉल्व करोगे, देखो यहाँ पर x के साथ क्या है टू, या तो x के वेरिएबल सेम कर दो, यहाँ पर y के साथ क्या है थ्री, या y के वेरिएबल सेम कर दो। मेरी बात समझ में आ रही है। अब इसके लिए अगर मुझे x के वेरिएबल सेम करने हैं तो मैं इक्वेशन वन को टू से मल्टीप्लाई कर दूंगा, so that two into x क्या हो जाए टू एक्स। तो क्या हो जाएगा हमारे पास, ये इक्वेशन क्या हो जाएगी two x minus two y equal to ten, और इक्वेशन टू को अब मैं वन से ही मल्टीप्लाई करता हूं ताकि ये चेंज ना हो, तो ये क्या हो गया two x plus three y equal to one twenty. अब जिसका वेरिएबल आपने सेम किया है, जिसका वेरिएबल आपने सेम किया है उसका साइन अपोजिट होना चाहिए। तो क्या यहाँ पे साइन अपोजिट है? नहीं, ये भी प्लस का है और ये भी प्लस का है। तो साइन अपोजिट करने के लिए आप क्या करोगे, जो पूरी इक्वेशन है इसमें से माइनस कॉमन ले लोगे। माइनस कॉमन लेने का मतलब जो प्लस का है क्या हो जाएगा माइनस, जैसे फैक्टराइजेशन वाले क्वेश्चन में करते हो, प्लस का क्या हो जाएगा माइनस और प्लस का क्या हो जाएगा माइनस। अब जब मैं सॉल्व करूंगा तो एक वेरिएबल एक कैंसिल होगा तो दूसरे की वैल्यू मैं निकाल सकता हूँ। तो माइनस टू माइनस थ्री कितना हो जाएगा माइनस फाइव वाई, और minus one twenty plus ten कितना हो जाएगा माइनस वन वन जीरो। ये बात समझ में आ रही है? एक मिनट भाई, टू टेन का कितना होगा ट्वेंटी, तो यहाँ पे ट्वेंटी आना था, तो ये कितना हो जाएगा माइनस हंड्रेड। अब माइनस से माइनस कैंसिल, तो y की वैल्यू क्या, ये मल्टीप्लाई हो रहा है, यहाँ जाके क्या हो जाएगा डिवाइड, तो ये आ गया ट्वेंटी, ये क्या आ गया आपका ट्वेंटी। ये बात आपको क्या फाइंड करना है x। अब x कैसे फाइंड करोगे, y को किसी भी क्वेश्चन में पुट कर दो, ज्यादा इजी क्या दिखाई दे रहा है वन, तो आप क्या करोगे put
five.
y is equal to twenty in equation one. अब देखो इक्वेशन वन में x minus y की जगह मैंने क्या रखा ट्वेंटी, इक्वल टू क्या हो गया टेन, तो x equal to क्या हो जाएगा टेन प्लस ट्वेंटी, तो x की वैल्यू क्या थर्टी। आप चेक भी कर सकते हो थर्टी और ट्वेंटी का जो डिफरेंस है वो टेन ही आएगा। अब आ जाओ पार्ट थर्ड में क्या पूछा गया था, which number did Peter think,
हाँ हाँ, सभी तो होगा, शब्दों में दे रखा है।
number which Peter think, वो क्या था x, और x की वैल्यू क्या आई है थर्टी।
Thirty.
और वाले पार्ट में क्या पूछा गया है, which number did Kevin think, number which
L
Kevin thinks, वो क्या था y, और y की वैल्यू क्या है आपकी Twenty, y की वैल्यू क्या है ट्वेंटी।
Twenty.
तो ये आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स था, क्लियर हो गया, ठीक है। Next question is question number thirty seven. Question number thirty seven question is in a forest a big tree got broken due to a heavy rain. जैसे कि आप ऐसे समझो ये एक बहुत बड़ा ट्री है, राइट, अब ये टूट गया। क्या कहा जा रहा है, in a forest a big tree broken due to a heavy rain and wind, due to due to this rain the big branches A B and A C with length. अब मान लो इसकी अलग अलग ब्रांचेस है, एक ब्रांच क्या है ए बी और एक इसकी ब्रांच क्या है ए सी। अब डायग्राम में अगर मैं आता हूं तो आपको ये कहा जा रहा है इसकी एक ब्रांच जो ए बी है वो मान लो लेफ्ट हैंड साइड में आ गई, as per diagram left hand side में है ना ए बी, हाँ जी। तो एक ब्रांच तो विंड और स्टॉर्म की वजह से ऐसे टूट के गिर गई, दूसरी ब्रांच जो एसी वाली ब्रांच है वो इसकी ऐसे आ गई।
right. A C.
ये बात समझ में आ गया। तो ये क्या हो गया एसी, ये क्या हो गया एसी। आप देखो मेन फिगर के साथ मैथमेटिकल फिगर आपको गिवन है, सेंटर में देखो दिखाई दे रहा है, राइट साइड में फिगर गिवन है, ठीक है। और ये वाला पॉइंट क्या गिवन है आपको पी, यहां तक क्लियर हो गया, ठीक है। Due to this rain the big branches A B and A C with length five metre fell down, यानी कि ये जो ब्रांच है ये भी कितनी है फाइव मीटर, ये जो ब्रांच है ये भी कितनी है five metre on the ground.
Metre.
Branch A C, ये है branch, branch A C makes an angle of thirty degree with the tree A P, तो ये एंगल कितना thirty degree, thirty degree with the main tree A P.
Thirty degree.
The distance of a point B from P, P का बी से जो डिस्टेंस है वो भी गिवन है फोर मीटर, वो भी गिवन है क्वेश्चन में। You can observe triangle A B P is congruent to triangle A C P. अब आपको कहा जा रहा है फर्स्ट पार्ट में यही प्रूव करने के लिए कहा जा रहा है कि आपको शो करना है, to show, we have to show that triangle A C P
Thirty. Is equal
is congruent to is congruent to triangle A B P.
Triangle A B P.
अब दो ट्रायंगल जब कॉन्ग्रुएंट प्रूव करने होते हैं, दो ट्रायंगल जब कॉन्ग्रुएंट प्रूव करने होते हैं तो पहले हम उनको कंसीडर करते हैं। पहले हम क्या करते हैं, कंसीडर करते हैं। पहले आप ये देखो as per figure, can I say that ये दोनों एंगल नाइंटी डिग्री है, तो आर एच एस का क्राइटेरिया लगाओगे तो आप इनको कंसीडर करोगे in triangle A C P and triangle A B P. क्या इतनी बात समझ में आ गई? In triangle A C P and triangle A B P, तो आर एच एस का क्राइटेरिया होता है। किसका क्राइटेरिया होता है? आर एच एस का। तो सबसे पहले तो से ए सी पी एंगल वन और एंगल टू, तो मैं बोल सकता हूँ angle one is equal to angle two each ninety degree,
Yes sir.
each ninety degree R. फिर हाइपोटेन्यूज, इसका हाइपोटेन्यूज क्या है? ए सी, इसका हाइपोटेन्यूज क्या है? A B. As per question A B equal है, ये क्वेश्चन में क्या आपको गिवन कि दोनों ही कितने हैं? फाइव मीटर है, ये भी हो गया। Any other side A P, A P is equal to A P that is common, A P is equal to A P that is common. ये बात समझ में आ रही है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है? Which implies triangle A C P is congruent to triangle A B P by
R H
R
R H S. तो फर्स्ट पार्ट हो गया, First part clear है, ठीक है।
Yes sir. Find the value of
Find the value of angle A C P, angle A C P की वैल्यू निकालनी है, ये तो निकल जाएगी। Find the value of angle A C P, part two में देखो, in triangle A P C, in triangle A P C, ये वन है, इसको थ्री ले लेते हैं और इसको क्या ले लेते हैं? फोर। आपको फोर निकालना है। Can I say that angle one plus angle three plus angle four is equal to one eighty degree, angle sum property. Can I say that by angle sum property ये सारे एंगल्स इनका सम कितना होगा? One eighty degree. Angle one कितना आपका? नाइंटी डिग्री, तो ये हो गया नाइंटी डिग्री। एंगल थ्री क्वेश्चन में गिवन है थर्टी, एंगल फोर आपको फाइंड करना है, तो एंगल फोर कितना होगा?
one eighty.
One eighty degree minus one twenty degree, तो एंगल फोर कितना? Sixty degree. तो ये एंगल आपका आ गया, एंगल फोर का मतलब that is angle A C P जो आपको फाइंड करना है, ये कितना आ गया आपका? Sixty degree. चलो जी ये भी हो गया।
find the value of A B.
Find the value of angle B A P, angle B A P इसको मैं ले लेता हूँ फाइव, मुझे ये निकालना है, इसको क्या ले लेता हूँ? फाइव, ठीक है जी। पहले मुझे ये बताओ क्या आप एग्री करते हो अगर ये सिक्सटी है तो ये भी सिक्सटी होगा?
हाँ हाँ
बोलो, एग्री करते हो इस चीज से? First of all
अभी अभी बताया एक
देखो, can I say that in triangle A B C, in triangle A B C angle four is equal to angle six.
A B
Angle four
Why? Because देखो एक रीजन तो ये है कि ए सी जो है आपका ये, या तो आप दूसरा ये कह सकते हो कि ट्रायंगल ए पी सी जो है वो कॉन्ग्रुएंट है। अभी आपने प्रूफ किया ट्रायंगल ए पी बी के, किया ना आपने प्रूफ, तो which implies angle four angle six के इक्वल होगा बाय सी पी सी टी। बोलो भाई कोई दिक्कत है तो एंगल फोर एंगल सिक्स के इक्वल होगा ना बाय C P C T. Right angle के साथ ये जो एंगल है राइट एंगल कॉरस्पॉन्डिंग एंगल है दोनों। या दूसरा क्या है, आप ऐसे भी कह सकते हो angle opposite to equal sides are equal, वैसे भी कह सकते हो। इसमें कोई डाउट है तो बताओ। ये हो गया क्लियर, ठीक है। तो इसका मतलब कि एंगल सिक्स जो है मेरा वो अगर एंगल फोर के इक्वल है तो ये सिक्सटी डिग्री हो गया। Now in triangle A P B, in triangle A P B angle two plus angle five plus angle six is equal to one eighty degree.
बड़े plus one eighty
और रीजन क्या हो जाएगा जी?
angle sum prop
Angle sum property. Reason क्या हो जाएगा? Angle sum property. Angle two आपका नाइन्टी है, एंगल फाइव फाइंड करना है, एंगल सिक्स आपने अभी फाइंड किया सिक्सटी डिग्री है, इक्वल टू कितना हो गया वन एटी।
find करना।
तो एंगल फाइव कितना one eighty degree, ninety plus sixty one one fifty, तो यहाँ जाके क्या हो जाएगा minus one fifty, that is thirty degree. इसका मतलब ये एंगल भी कितना आ गया आपका थर्टी डिग्री, तो ये भी आ गया।
हाँ।
That is that is angle B A P is equal to thirty degree is equal to thirty degree.
Thirty.
और क्या कहा जा रहा है, what is the total height of the tree, total height of the tree. अब आपको फाइंड करना है total height of the tree, total height of the tree. तो total height of the tree के लिए बताओ total height of the tree में क्या क्या चीजें आएंगी।
And four.
Now total height of tree, total height of tree, इसमें क्या क्या आएगा आपका, it will be equal to, can I say that A B, ये भी ट्री है की ब्रांच है, प्लस ए पी, ये भी ट्री है, प्लस ए सी, ये तीनों चीजें आनी चाहिए।
Three.
ये मुझे पता है फाइव है,
A C भी फाइव है।
ए पी आपको नहीं पता और आपको ए सी पता है फाइव है, ठीक है जी। अब टोटल हाइट को मैं एच ले रहा हूं, क्या ले रहा हूं एच, इसको मैं इक्वेशन वन ले लेता हूं। Total height of the tree को क्या ले लिया हमने एच, which implies H इसके इक्वल होगा। अब आपको ए पी निकालना है, पहले क्या निकालना है जी आपको ए पी निकालना है, ये बात समझ में आ रही है, ठीक है।
अब देखो एक राइट ट्रायंगल ले रहा हूं मैं, in right triangle, in right triangle A P B, in right triangle A P B, in right triangle A P B क्या हो जाएगा आपका?
Thirty seven का सेकंड पार्ट का कौन सा और वाला? नहीं,
पाइथागोरस थ्योरम। तो क्या कहोगे, A P square
नहीं, पहले थर्ड वाला
equal to जो हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर है, सबसे बड़ी साइड यही होती है, इसमें से माइनस कर दो आप बी पी स्क्वायर।
पहले थर्ड पार्ट जो है फिर
किसका यूज किया आपने? पाइथागोरस थ्योरम का। किसका यूज किया आपने? पाइथागोरस थ्योरम का। तो ए पी आपको फाइंड करना है, ठीक है, A B आपका फाइव है तो फाइव स्क्वायर, और बी पी कितना आपका फोर, तो ये हो गया फोर स्क्वायर।
A B five
तो ये हो गया आपका ए पी स्क्वायर क्या होगा ट्वेंटी फाइव माइनस सिक्सटीन, ये हो गया नाइन, जो हो जाएगा आपका थ्री स्क्वायर। तो आपका ए पी कितना हो जाएगा थ्री, ए पी कितना हो जाएगा थ्री मीटर, तो ये हो गया आपका three metre. Therefore equation one can be written as, equation one can be written as, तो क्या हो जाएगा जी, capital H is equal to, जो कि total height of the tree है, five metre plus three metre plus five metre, that is equal to, and this is the final answer of this question.
plus three meter thirteen
Next question is question number thirty eight.
Minus में तो
A Ferris wheel or a big wheel in the United Kingdom is an amusement ride consisting of a rotating upright. देखो इसमें जो भी चीजें लिखी हुई है मैं सीधा फिगर पर आता हूँ, आपको एक फिगर गिवन है।
माइनस का आंसर आया क्या है वो वो बता दो।
मैथमेटिकली हमें क्वेश्चन फिगर से ही क्लियर हो जाएगा कि इसमें आपको एक फिगर गिवन है जिसमें यहाँ एक सेंटर क्या गिवन है आपको, ओ, सेंटर गिवन है आपको ओ, फिर आपको एक कोड गिवन है, क्या गिवन है, कोड,
माइनस फोर्टीन
और ये कोड क्या है आपकी आर क्यू, are और क्यू।
R Q
अब सेंटर से आप क्यू को ज्वाइन कर दो ऐसे एज पर फिगर, और ओ से आर को ज्वाइन कर दो। फिर इसी तरह से यहाँ एक पॉइंट दिया हुआ क्वेश्चन एज पर क्वेश्चन, वो क्या है आपका एस।
हाँ तो
कुछ सर्कल याद आ रहा होगा आपको, सर्कल में भी कुछ ऐसा हम करते थे, ये एस हो गया आपका, ये क्या है आपका एस।
हाँ तो नीचे वाला
फिर आपको अब यहाँ से आपका कंसेप्ट थोड़ा डिफरेंट हो जाता है, ये थोड़ा टेंथ क्लास का कंसेप्ट है तो मुझे पहले आपको बताना पड़ेगा।
माइनस में कैसा आ सकता है?
ये आपको कितना गिवन है, थर्टी डिग्री, ये आपको गिवन है थर्टी डिग्री, ठीक है। अब ये ओ हो गया आर, यही सारे पॉइंट है। अब आपको फाइंड क्या करना है, आपको यहाँ पे फाइंड करना है एक तो एंगल आर ओ क्यू,
रो कौन सी रो रो के लिए है
दूसरा आपको फाइंड करना है angle R
Q
पहले वाला
Q P, तीसरा आपको फाइंड करना है यहाँ पर एंगल आर एस क्यू,
R S Q
यस
और
और और इसी के साथ आपको फाइंड करना है angle O R P, angle O R P, ठीक है।
O
अब इसमें कुछ न्यू कंसेप्ट है जो आपके सिलेबस में नहीं है, लेकिन I don't know why it has been asked in this question. अब पूछा गया तो मैं बता देता हूं आपको।
मैंने इतने से में निकाल दिया तो मैं
Concept ये आपका, ये एक सर्कल है, this is the circle, ठीक है। ये आपको पता सेंटर होता है, ये एक एक्सटीरियर पॉइंट है, जैसे कि यहाँ पर भी है P, और मान लो यहाँ पर पॉइंट A है और ये पॉइंट B है। पहले आप एग्री करते हो कि ये रेडियस होगा O B, circle को टच कर रहा है सेंटर से, और ये भी क्या होगा, रेडियस। ये जो एक्सटीरियर पॉइंट है, जब ये A और B को टच करेगा तो इसको हम कहते हैं टेंजेंट। इसको हम क्या कहते हैं, टेंजेंट। ये जो एक्सटीरियर पॉइंट है ये एक पॉइंट पर टच कर रहा है सर्कल को, इसको कहते हैं टेंजेंट, पहली बात है, ठीक है। दूसरी बात ये सेंटर पे ये जो एंगल बन रहा है और यहाँ जो एंगल बनेगा वन और टू, इसका जो सम होता है ये वन एटी डिग्री होता है, पॉइंट टू। ये क्लियर हो गया, ये टेंजेंट होती है। और इसका और इसके साथ जो एंगल होता है, इन दोनों एंगल का सम कितना होता है, वन एटी डिग्री। तीसरी बात ये जो रेडियस होती है वो टेंजेंट पर कितना एंगल बनाती है, नाइंटी डिग्री। रेडियस जो होता है पॉइंट थ्री, जो रेडियस होती है वो टेंजेंट के साथ क्या होती है, परपेंडिकुलर होती है। ये जो एक्सटीरियर पॉइंट है सर्कल को एक पॉइंट पर टच करती है, इसको टेंजेंट कहते हैं। रेडियस जो है टेंजेंट पर कितना डिग्री का एंगल बनाती है, नाइंटी डिग्री। और सेंटर में ये जो एंगल होती है और दो टेंजेंट के बीच में जो एंगल होता है उनका सम कितना होता है, वन एटी डिग्री।
One eighty degree.
अब यहाँ क्वेश्चन पर आओ, आपको कहा जा रहा है आर ओ क्यू निकालो ये, तो अब आपको पता है इन दोनों का सम कितना, इसको वन ले लो, इसको टू ले लो।
One eighty degree.
आपको पता है angle one plus angle two कितना होता है, वन एटी। तो वन एटी से और एंगल वन कितना थर्टी, तो वन एटी से थर्टी माइनस करोगे तो ये कितना आ जाएगा, ये आपका थर्टी है, तो वन एटी से थर्टी माइनस करोगे वन फिफ्टी, तो ये एंगल आपका कितना आ गया, एंगल टू जो है आपका ये आ गया वन फिफ्टी डिग्री।
थर्ड रो
अब आपको निकालना है आर क्यू पी। मैंने कहा आपको ये रेडियस जो है टेंजेंट पे पूरा एंगल कितना बनाती है, नाइंटी। कितना बनाती है, नाइंटी। ये बात समझ में आ रही है, कितना बनाती है, नाइंटी, ठीक है। और मान ले देखो, क्या आप एग्री करते हो ये दोनों साइड इक्वल होंगी?
लास्ट पहले हम ये तो कर
तो आपने कहा in triangle O R Q, O R Q, मान लेते हैं ये एंगल थ्री है और ये एंगल फोर है, तो क्या मैं बोल सकता हूँ angle three equal to angle four? क्यों? Angle opposite to
Equals
angle opposite to equal sides are equal, angle opposite to equal sides are equal, ठीक है जी।
Twenty one.
तो एंगल थ्री एंगल फोर के इक्वल हो गया। अब मान लेते हैं ये जो इक्वल है ये इक्वल टू एक्स है, से दोनों की वैल्यू कितनी है, एक्स है। अब क्या आप एग्री करते हो वन, ये angle two plus angle three plus angle four one eighty degree के इक्वल होगा, that is by angle sum property.
अब एंगल टू कितना आपका वन फिफ्टी, और ये दोनों कितने हो गए x, तो ये हो गया वन एटी, तो टू एक्स इक्वल टू कितना हो गया थर्टी। एक्स की वैल्यू कितनी होगी फिफ्टीन, एक्स की वैल्यू कितनी होगी फिफ्टीन। तो क्या आप एग्री करते हो ये वाला जो एंगल है आपका ये फिफ्टीन डिग्री हो गया एंगल फोर। आपको निकालना है आर क्यू पी, क्या निकालना है आर क्यू पी, ठीक है। ये जो पूरा एंगल है, अब देखो आर क्यू पी क्या होगा, क्या आप एग्री करते हो आर क्यू पी क्या होगा आपका angle O Q P minus angle O Q R, yes और नो। जो आपका ओ क्यू पी है ये मैंने कहा बताया आपको नाइंटी डिग्री होता है, क्यों होता है? Because radius जो है टेंजेंट के परपेंडिकुलर होता है। माइनस जो आपका ओ क्यू आर है ये कितना है फिफ्टीन, तो नाइंटी माइनस फिफ्टीन कितना सेवेंटी फाइव डिग्री, तो ये भी आ गया सेवेंटी फाइव। फिर आ जाओ आर एस क्यू, अब आपको क्या फाइंड करना है आर एस क्यू, ये तो आपने सर्कल में किया हुआ है, ये आर सेंटर पे जो एंगल बनाएगी ये उसका हाफ होगा, तो आर एस क्यू किसके इक्वल होगा half of angle R O Q by theorem
Nine seven.
nine point seven, ठीक है। तो ये आपका कितना आ जाएगा half of R O Q कितना वन फिफ्टी, तो ये हो गया आपका सेवेंटी फाइव डिग्री, ये भी कितना आ गया सेवेंटी फाइव डिग्री। और कौन सा निकालना था आपको ओ आर पी और angle O R P, O R P ये तो बता ही दिया मैंने आपको नाइंटी डिग्री। क्यों नाइंटी? Because जो रेडियस होता है वो परपेंडिकुलर होता है टेंजेंट पर।
टेंजेंट के।
चलो थोड़ी टेंथ की तैयारी हो गई आपकी, बात समझ में आ रही है, ठीक है। एक्स्ट्रा क्वेश्चन ज़्यादा एडवांस में चले गए, अब है आपके पेपर में क्या करें, करवाना पड़ता, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं था, इतनी समझ में आ गया होगा आपको, ठीक है, क्लियर हो गया। ऐसे भी आप लोग एडवांस बच्चे हो, ठीक है। चलो जी, तो हमारा sample paper complete. This is for today's class. I hope you like this class, and if you like this class then do like, share and subscribe my channel, and don't forget to press the bell icon. Bell icon press करने से क्या होगा, जो भी मैं लेक्चर अपलोड करूंगा you will get the notification of that lecture. Thanks for watching this video. जहां तक आपके मैथ्स कोर्स की बात है, कंप्लीट मैथमेटिक्स कोर्स की जो प्लेलिस्ट का लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएगा। So bye, take care and have a great day.